EduSeeker में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम टॉप 100 MCQ solve करेंगे अपने 10 यूनिट में से, हर यूनिट में से 10-10 क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। हर बार की तरह इस बार भी इस वीडियो का यही पर्पस है कि फाइनल एग्जाम में 2 या 3 क्वेश्चन भी इस 100 क्वेश्चन में से आ गए तो इस वीडियो का पर्पस अचीव हो गया। तो बहुत तेजी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले 100 MCQ को 100 मिनट्स में सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। 5-10 मिनट ऊपर नीचे होते हैं तो वो आप संभाल लेना। वीडियो को मैं अपनी स्पीड से लेकर जाने वाला हूँ, आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं, आगे कर सकते हैं, पीछे कर सकते हैं, स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं, डिक्रीज कर सकते हैं। सारे टूल आपके पास है, उसको यूज कीजिए। इससे पहले कि हम क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करें, मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमने अभी recently advance mock test series launch की है, जिसमें मोस्ट एडवांस लेवल MCQ जो है दिए गए हैं, जिसकी वजह से जून जैसे जो एग्जाम आते हैं ना, उससे डर लगना बंद हो जाएगा, क्योंकि आप पहले ही बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चंस को फेस कर चुके होंगे। ये हज़ार MCQ की जो टेस्ट सीरीज है हमारी 10 JRF booster की वीडियोस के बराबर है। इसको एनरोल करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां जाकर कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले सॉल्व करते हैं पॉलिटिकल थ्योरी के क्वेश्चंस को। आजकल एनटीएस के क्वेश्चन भी डिफिकल्ट पूछ रहे हैं तो उसी हिसाब से सेट किए गए हैं। पहले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि आयरिस मैरियन यंग जो है मॉडर्न सोसाइटी में 5 ऑपरेशन के फेसेस की बात करते हैं, वो 5 ऑपरेशन कौन-कौन से हैं? जैसे ही आपको स्क्रीन पर सारे आंसर दिखाई दे, वीडियो को पॉज कीजिए, सोचिए आंसर क्या हो सकता है, क्योंकि मैं साथ-साथ आंसर दिखाता जाऊंगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, सी जो है कंपटीशन, वो ऑपरेशन का फेस नहीं है। चलिए इसको भी एक्सप्लेनेशन में हम समझ लेते हैं। यंग कहते हैं जब वो जस्टिस पे काम करते हैं कि कुछ ऑपरेशन जो है हमारी मॉडर्न सोसाइटी में पाए जाते हैं, 5 उनमें से सिग्निफिकेंट होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? Exploitation, marginalisation, powerlessness, cultural imperialism, violence. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है, किसने ये कहा है कि जो पॉलिटिकल थ्योरी है वो यूटिलिटेरियनिज्म एंड इंट्यूशनिज्म जैसे दो एक्सट्रीम में फंस गई है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1, जॉन रॉल्स कहते हैं। क्यों कहते हैं, क्या मतलब है इसका, समझते हैं। जॉन रॉल्स का मेन वर्क है ए थ्योरी ऑफ जस्टिस, जिसमें वो क्या कहते हैं कि पॉलिटिकल थ्योरी जो है वो दो सिरों में फंस गई है, दो एक्सट्रीम में। एक है यूटिलिटेरियनिज्म और दूसरा है इंट्यूशनिज्म। इसका मतलब क्या है, पहले समझिए यूटिलिटेरियनिज्म क्या है। यूटिलिटेरियनिज्म क्या बात करता है? Greatest happiness of greatest number. इसका मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो, इसी हिसाब से जो है पॉलिसी बनानी चाहिए, रूल्स एंड रेगुलेशन जो है बनाने चाहिए। अब जॉन रॉल्स को इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्यों क्रिटिसाइज करते हैं? जॉन रॉल्स कहते हैं जब आप ज़्यादा नंबर पर फोकस करने लगते हो ना, तो आप कुछ इंडिविजुअल या माइनॉरिटी को भूल जाते हो। अब वो कैसे? एग्जाम्पल के तौर पर कहते हैं आप greatest happiness of greatest number achieve करने के लिए कि ग्रेटर गुड के लिए हम कुछ कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल आप कहीं पर डैम लगाने जा रहे हो तो वहाँ पर जो लोग पहले बसते थे आप उनको डिस्प्लेस करने के लिए भी रेडी हो जाते हो, उनके लिए भी आप सोचते नहीं हो। तो इस तरह से यूटिलिटेरियनिज्म की थ्योरी जो है माइनॉरिटी और कुछ इंडिविजुअल्स की फ्रीडम का ध्यान नहीं रखती है, उनके बारे में नहीं सोचती है। ये एक ऐसी थ्योरी है जो एक एक्सट्रीम साइड पे चली गई है। आज भी जो हम देखते हैं गवर्नमेंट जो लॉ बनाती है, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन लेकर आती है, वो यूटिलिटेरियनिज्म के ही कहीं ना कहीं सिद्धांत को फॉलो कर रही है। तो जॉन रॉल्स कहते हैं इन सब चीज़ों को हमें ठीक करने की ज़रूरत है।
दूसरा है इंट्यूशनिज्म। इंट्यूशनिज्म का मतलब यह है कि कोई थ्योरी नहीं है, कोई ढंग से प्रिंसिपल नहीं है, जो किसी को ठीक लग रहा है वो उसी हिसाब से कह रहा है कि ये चीज़ होनी चाहिए, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो सब्जेक्टिविटी इसमें बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो रॉल्स इसी को चीज़ को क्रिटिसाइज करते हैं कि इस चीज़ में किसी तरह की कोई सिस्टमेटिक थ्योरी नहीं है, सिस्टमेटिक प्रिंसिपल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अगर सरकार के पास पैसा है, फंड पड़े हुए, उसको यूटिलाइज करना है, कहाँ पर लगाया जाएगा, हेल्थ पर ज़्यादा लगाया जाएगा, एजुकेशन पे लगाया जाएगा, तो अपने हिसाब से चीज़ें की जाती है। नहीं, वो कहते हैं रैशनली सोचने की ज़रूरत है, तरीके से सारी चीज़ें करने की ज़रूरत है। इसलिए वो इंट्यूशनिज्म भी देखते हैं कि पॉलिटिकल थ्योरी एक और एक्सट्रीम को फॉलो करती है, वो है इंट्यूशनिज्म, और इन दोनों के बीच यूटिलिटेरियनिज्म और इंट्यूशनिज्म के बीच में फंस रखी है, उससे निकालना जरूरी है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। केनेशियनिज्म के कुछ स्टेटमेंट दिए और आपने बताना इनमें से कौन सी स्टेटमेंट्स वो करेक्ट है। इसका राइट आंसर है option number third, B and D correct है, ए और सी करेक्ट नहीं है। इस चीज़ को भी समझते हैं। अब केनेशियनिज्म क्या है? जॉन मेनार्ड कीन्स जो है एक इकोनॉमिस्ट फेमस हो जाते हैं नाइनटीन थर्टीज़ में, जब ग्रेट डिप्रेशन आता है, वहाँ पर वो अपनी इकोनॉमिक आइडियाज़ देते हैं और वो पॉपुलर हो जाते हैं, उसी को हम केनेशियनिज्म कहते हैं। क्या आइडियाज़ देते हैं? वो कहते हैं अगर ग्रेट डिप्रेशन से निकलना है तो गवर्नमेंट को मार्केट को बहुत अच्छे से रेगुलेट करना होगा, तब जाकर ही हम इस इकोनॉमिकली ग्रेट डिप्रेशन जैसी सिचुएशन से हम निकल पाएंगे। तो क्या उन्होंने सिद्धांत दिए थे? सबसे पहला आता है एग्रीगेट डिमांड का। एग्रीगेट डिमांड में वो कहते हैं कि हमें जो है ओवरऑल देश में क्या डिमांड चल रही है उस पर फोकस करना चाहिए, कि गुड्स एंड सर्विस जो भी लेन देन हो रहा है, जो भी चल रहा है, उसकी एग्रीगेट डिमांड पर फोकस कीजिए, क्योंकि उसके बेसिस पर ही इकोनॉमिक बूम और बस्ट हो गए। इसलिए आपको एग्रीगेट डिमांड पर ज़्यादा फोकस करना है। एग्रीगेट डिमांड पर फोकस करने का मतलब क्या है? गवर्नमेंट फिर क्या करेगी? गवर्नमेंट जो है उस हिसाब से टैक्स जो है कट करेगी, टैक्स या इंक्रीज करेगी, या फिर जैसे आरबीआई करता है इंटरेस्ट रेट्स को इंक्रीज करना, डिक्रीज करना, ये सारे कंट्रोल उनके हाथ में हो गए। ये चीज़ें करेगी तो इकोनॉमी उसी हिसाब से चलेगी। मान लीजिए गवर्नमेंट ने अपनी स्पेंडिंग इंक्रीज कर दी, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू कर दिया, रोड्स कंस्ट्रक्शन या ये सारी चीज़ें कर रही है, तो लोगों को जॉब मिल रही है, जॉब मिल रही है तो जेब में पैसा जा रहा है, जेब में पैसा जा रहा है तो वो चीज़ें खरीद रहे हैं, बाजार से जाकर बाजार में चीज़ें खरीद रहे हैं, तो क्या हो रहा है, डिमांड्स बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है तो ओवरऑल सारी इकॉनमी जो है बूम होनी शुरू हो जाती है। इसे कहते हैं कि इस तरह से इकोनॉमिक बूम गवर्नमेंट लेकर आ सकती है अगर वो अपनी स्पेंडिंग को इंक्रीज कर देगी, सस्ते लोन देना शुरू कर देगी, आरबीआई जो है इंटरेस्ट रेट को कम कर देगा, इकोनॉमिक बूम इस तरह से आता है। तो इसलिए कहते हैं एग्रीगेट डिमांड पर फोकस करना जरूरी है। अब चलते हैं गवर्नमेंट इंटरवेंशन सेकंड प्रिंसिपल पर कि मार्केट को रेगुलेट करने के लिए गवर्नमेंट को इंटरवीन करते रहना चाहिए। कैसे इंटरवीन करता रहना चाहिए वो मैंने पिछली एग्जांपल्स दे दी है कि टैक्स की पॉलिसीज़ को चेंज करे, थोड़ा सा मॉनेटरी पॉलिसी को चेंज करती रहे, तो उससे जो है मार्केट को वो रेगुलेट करती रहेगी। तीसरी चीज़ है एम्प्लॉयमेंट की इंपॉर्टेंस बहुत है कीन्स के अकॉर्डिंगली, और वो कहते हैं कि कोई भी इकॉनमी जो है फुल एम्प्लॉयमेंट पर अपने आप नहीं पहुंच सकती अगर गवर्नमेंट जो है इंटरवीन ना करे। अब फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है? फुल एम्प्लॉयमेंट होता है कि जो अनएम्प्लॉयमेंट के नंबर्स हैं या परसेंटेज है वो बहुत कम होगी।
कभी भी न्यूट्रल नहीं होती, जीरो नहीं होती, लेकिन काफ़ी हद तक मिनिमाइज कर ली जाती है। उसे कहते हैं कि फुल एम्प्लॉयमेंट अचीव कर लिए, जितने लेबर रिसोर्सेज हैं गवर्नमेंट ने सभी यूटिलाइज कर लिए हैं। इसलिए जो स्टेटमेंट ए और सी दे रखी थी, पीछे जाके देख लेना, वो क्लासिकल फ्री मार्केट इकोनॉमी के साथ एसोसिएटेड है, लेकिन जो बी और डी दे रखी है वो केनेशियनिज्म के साथ एसोसिएटेड है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछ रखा है स्पार्टाकस लीग जो है वो किसने इस्टेब्लिश की थी, किसने फॉर्म की थी इनमें से। इसका राइट आंसर जो है आपने चूज करना है और इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, रोजा लग्जमबर्ग और कार्ल लिबकनेक्ट ने दी थी। चलिए इसको भी थोड़ा एक्सप्लेनेशन में हम समझ लेते हैं। स्पार्टाकस लीग कब आती है? 1914 के शुरुआत में और 1918 के एंड में फॉर्म होती है। ये एक रेवोल्यूशनरी ग्रुप है। कहाँ पर है? जर्मनी में है। कौन फाउंड करता है? रोजा लग्जमबर्ग और कार्ल लिबकनेक्ट। और रोजा लग्जमबर्ग जो है वो लेनिन की जो रेवोल्यूशनरी ग्रुप है, वैनगार्ड पार्टी वाला ग्रुप है, वो उसको क्रिटिसाइज करते हैं कि वो जो रशिया में कर रहे हैं वो सही तरीके से नहीं कर रहे हैं, रेवोल्यूशनरी जो एक्टिविटी है, सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी वो सही नहीं कर रहे, क्योंकि लेनिन ने वैनगार्ड पार्टी में वर्कर पर बहुत ही ज़्यादा पॉलिटिकल कंट्रोल बनाकर रखा हुआ है। और रोजा लग्जमबर्ग इसी चीज़ों को देखकर हुए प्रेडिक्शन करती है कि रशिया में जो कम्युनिज्म होगा उसके हालात कुछ सही नहीं होंगे, बहुत ही ज़्यादा डेस्पोटिज्म या डिक्टेटरशिप जैसी सिचुएशन बन जाएगी। और हम देखते भी हैं कि लेनिन के बाद जब स्टालिन आता है तो वही सारी चीज़ें देखने को मिलती है जो रोजा लग्जमबर्ग ने प्रेडिक्ट की थी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन से प्रोपोनेंट्स या स्कॉलर्स एनालिटिकल मार्क्सिज्म के हैं, उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ये सभी हैं ए सी डी ई, लेकिन जो बी है डिल्यूस वो नहीं है। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कि एनालिटिकल मार्क्सिज्म क्या है। एनालिटिकल मार्क्सिज्म भी एक मार्क्सिस्ट थ्योरीज के साथ ही बिलोंग करता है। लेट ट्वेंटी सेंचुरी में ये जो है इमर्ज होता है। चलिए इसके भी की पॉइंट्स के जरिए समझते हैं कि क्या है। एनालिटिकल मार्क्सिज्म जो है वो क्रिटिसाइज करने के लिए विलिंग है कि जो मार्क्सिस्ट की थ्योरी है उसको हम बदल सकते हैं, उसको बदलना भी चाहिए समय और हालात के साथ, लेकिन ट्रेडिशनल मार्क्सिस्ट नहीं मानते थे कि बदलना चाहिए, लेकिन एनालिटिकल मार्क्सिस्ट कहते हैं बदल लेने चाहिए। एनालिटिकल मार्क्सिस्ट ये भी है कि जो इन्वेस्टिगेटिव टूल होते हैं स्टडी करने के लिए या रिसर्च करने के लिए या, या थ्योरी को बिल्ड करने के लिए, वो उस चीज़ के लिए भी ओपन है। ऐसा नहीं है कि कोई नए टूल डिवाइस ही नहीं हो सकते। Analytical Marxist non Marxist thinker, मतलब जो मार्क्स से थ्योरी से बिलोंग नहीं करते हैं, लिबरलिज्म के थिंकर हो गए, वो उनके साथ भी ओपनली एंगेज होना चाहते हैं। वो कहते हैं कि उनकी थ्योरीज में भी कुछ सच्चाई है, तो इसलिए उनसे भी अगर कुछ सीखने को मिलता है पॉजिटिवली तो हम उनके साथ भी एंगेज होंगे। एनालिटिकल मार्क्सिस्ट जो है माइक्रो लेवल पर फोकस करता है, बेस सुपरस्ट्रक्चर मॉडल जैसी चीज़ों पर फोकस नहीं करता जैसे स्ट्रक्चरल मार्क्सिस्ट या ट्रेडिशनल मार्क्सिस्ट करते थे। एनालिटिकल मार्क्सिस्ट जो है वो जस्टिस की थ्योरी पर काम करना चाहता है, लेकिन स्ट्रक्चरल मार्क्सिस्ट जो है जस्टिस की थ्योरी को बिल्कुल भी डेवलप नहीं करने में इंटरेस्टेड थे। इनमें कौन-कौन से थिंकर आते हैं? जी ए कोहेन आते हैं, जॉन एल्स्टर आते हैं, फिलिपी वैन पेरिस आते हैं, जॉन रोमर आते हैं, ये सभी थिंकर आते हैं, ये आपने ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छः में आपसे पूछा गया है इनमें से कौन से स्कॉलर पोस्ट फेमिनिज्म से बिलोंग करते हैं? क्योंकि फेमिनिज्म की काफ़ी जो है क्वेश्चन पूछ रहा है एनटीए, तो हमने भी एक फेमिनिज्म का क्वेश्चन तैयार कर लिया। कभी ब्लैक फेमिनिज्म पूछ लेता है, कभी पोस्ट कॉलोनियल फेमिनिज्म पूछ लेता है। आज हमने आपके लिए क्वेश्चन तैयार किया है कि पोस्ट फेमिनिज्म के प्रोपोनेंट्स बताओ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, यानी जूलिया क्रिस्टीवा जो है वो पोस्ट फेमिनिज्म से बिलोंग नहीं करते। तो इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। पोस्ट फेमिनिज्म क्या है? सेकेंड वेव फेमिनिज्म के जो प्रिंसिपल या थ्योरी है या थिंकर है ना, उसको ये क्रिटिसाइज करता है, उसको ये रिजिस्ट करता है पोस्ट फेमिनिज्म। इसमें कौन-कौन से थिंकर आते हैं? इसमें नाम आते हैं कैमिल पैलिया, कैटी रॉफी, पैट कलीफिया, नताशा वाल्टर जैसे नाम आते हैं। ये नाम आपने याद रखने हैं पोस्ट फेमिनिज्म के लिए। लेकिन जो जूलिया क्रिस्टीवा का नाम हमने डाला था ऑप्शन में, वो कौन है? वो पोस्ट मॉडर्निज्म फेमिनिस्ट जो है उसके थिंकर बिलोंग करते हैं, वो पोस्ट फेमिनिज्म से नहीं है। तो पोस्ट फेमिनिज्म क्या होता है? ये कहते हैं कि फेमिनिज्म ने ना अपने बहुत सारे गोल ऑलरेडी अचीव कर लिया है, इसलिए फेमिनिस्ट मूवमेंट जो अब आगे बढ़ रही है ना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होती जा रही है, इसको रुकना चाहिए। तो इसलिए फेमिनिज्म और एंटी फेमिनिज्म का एक जो मिडिल ग्राउंड निकल कर आता है, एक बैलेंस निकल आता है, जिसे गोल्डन मीन कहते हैं, वो पोस्ट फेमिनिज्म कहलाता है। और ये जेंडर इक्वालिटी को भी सपोर्ट करते हैं, फीमेल एम्पावरमेंट को भी सपोर्ट करते हैं। लेकिन जो फेमिनिस्ट की थ्योरी है ना, जो क्रिटिसिज्म है पैट्रियार्कल नॉर्म्स को लेकर, एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूशन को लेकर, जो काफ़ी एक्सट्रीम साइड पे चलते जा रहे हैं, पोस्ट फेमिनिज्म उस सारी चीज़ों को कंडेम करता है, क्रिटिसाइज करता है। तो पोस्ट फेमिनिज्म फिर क्या कहता है? पोस्ट फेमिनिज्म कहता है कि वुमेन को हमें एज ए एजेंट देखना शुरू करना चाहिए, ना कि विक्टिम की हो बेचारी अबला नारी क्या हो गया, या देखो औरतों के साथ क्या हो रहा है, या लड़कियों के साथ क्या हो रहा है, बस ये सारी आवाज़ें मत करो। कहते हैं इंस्टेड एजेंट पर काम करना आप शुरू कर दो, आप उनकी पढ़ाई लिखाई में ध्यान देना शुरू कर दो, आप उनकी अच्छी जॉब में ध्यान देना शुरू करने कर दो, मटेरियल इक्वालिटी जो है उनको मिलनी चाहिए, इन सब चीज़ों पर फोकस करना शुरू कर दो। वुमेन को अब एज ए एजेंट की तरह देखो, विक्टिम कार्ड प्ले करना बंद कर दो। दूसरी चीज़ कहते हैं कि अपनी सेक्सुअलिटी को लेकर जो भी समाज में स्टीरियोटाइप या स्टिग्मा जुड़े हुए हैं, उन सबसे जो है हमें फ्री होने की ज़रूरत है, लिबरेट करने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ वो कहते हैं जितने भी कंसेंसुअल सेक्स होते हैं उन्हें सेलिब्रेट करने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत बार देखा गया है कि कंसेंसुअल सेक्स में भी अगर वुमेन इन्वॉल्व हो रही है तो, तो भी उसे गिल्ट या रिग्रेट वाली फीलिंग आती है, उसे लगता है जैसे उसने कोई गलत काम कर लिया, जैसे उसने कोई पाप कर लिया। क्यों लगता है ऐसा? क्योंकि बचपन से ही उसकी सोशल कंडीशनिंग ऐसी कर देती है, इसलिए कहते हैं कंसेंसुअल सेक्स को भी जो है सेलिब्रेट करना चाहिए। फिर वो कहते हैं कि वुमेन के मटीरियल इक्वालिटी पर फोकस करना चाहिए, उनको equal pay for equal work जैसी जो प्रिंसिपल्स होते हैं उस पर काम करने की हमें ज़रूरत है। फिर वो कहते हैं कि जैसे ब्यूटी प्रैक्टिसेस होगी, जेंडर ड्रेस होगी, ये सारी चीज़ें वुमेन को जो है फॉलो करनी चाहिए। मेकअप करना पसंद है या जिस तरह से भी वो रहना चाहते हैं, वो अपनी चॉइसेस को जो है फ्रीली एम्ब्रेस कर सके। कौन सी ड्रेस पहनना चाहते हैं, चाहे वो साड़ी क्यों ना हो, सलवार कमीज क्यों ना हो, वेस्टर्न क्यों ना हो, ये सारी जो औरतों का पहरावा होता है तो उन्हें जो है फ्रीली या ओपनली एम्ब्रेस करना चाहिए। वुमेन की ड्रेस को लेकर जो चॉइसेस को स्टिग्मेटाइज किया जाता है, ये सारी चीज़ों से ऊपर उठने की ज़रूरत है, ये कहते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है पोस्ट इकोलॉजिस्ट ईरा में हम मूव कर चुके हैं, ये किसने कहा है? इसका राइट आंसर है इनगॉल्फर ब्लूडॉन। अब इसको भी थोड़ा सा समझते हैं कि ये क्या कहना चाहते हैं। जितने भी थिंकर इसमें हमने रखे हैं वो सारे ग्रीन आइडियोलॉजी से बिलोंग करते हैं। अब जैसे बियॉन्ड लॉम्बॉग है, वो स्केप्टिकल एनवायरमेंटलिज्म की बात करते हैं। टेड नॉर्डोस या माइकल शेलनबर्गर जो है वो द डेथ ऑफ एनवायरमेंटलिज्म का एक ऐसे लिखते हैं कंट्रोवर्शियल, वो भी फेमस है। इसी तरह इनगॉल्फर ब्लूडॉन जो है वो कहते हैं कि हम जो है अब मूव कर चुके हैं पोस्ट इकोलॉजिज्म के ईरा में। इसका मतलब ये नहीं है कि दुनिया जो है अब एनवायरनमेंट इशू पे काम नहीं करेगी, एंटी एनवायरनमेंट बन गई है, कहते हैं लेकिन जो ट्रेडिशनल एनवायरमेंटल बिलीफ्स है ना, हम उससे अब ऊपर उठते जा रहे हैं। अब इसका मतलब क्या है? कहते हैं कुछ एनवायरनमेंट इशू थे ना हमारी बड़ी इमीडिएट कंसर्न थे एक टाइम पर, लेकिन अब वो एक बैकग्राउंड पे चले गए हैं, अब हमारे लिए इमीडिएट कंसर्न नहीं रह गए। जैसे कैपिटलिज्म सबसे पहले बड़ा इशू देखा जाता था, खास करके जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन शुरू हुई थी कि पता नहीं इसने क्या कर देना है, लेकिन अब इसको ऐसे नहीं देखा जाता है, इसको as a part of the solution देखा जाता है। इसलिए कुछ एनवायरमेंटल इशू हो गए, ओजोन लेयर को हो गया, क्लाइमेट चेंज को लेकर हो गया, ये अभी बैकग्राउंड पे काम इनका चल रहा है, ये इमीडिएट कंसर्न हमारे नहीं बढ़े हैं, इसलिए हम पोस्ट इकोलॉजिस्ट ईरा में एंटर कर चुके हैं, इनका ये मानना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपसे दो लिस्ट पूछी गई और आपने इनको मैच करना है, एक में कंसेप्ट है और दूसरे में थिंकर है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। चलिए इसको भी थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन में समझते हैं। सबसे पहले आता है triadic concept of liberty. Gerald McCallum कहते हैं, जैसे बर्लिन ने कहा है कि लिबर्टी एक नहीं दो कंसेप्ट होते हैं, नेगेटिव एंड पॉजिटिव। वो कहते हैं ये चीज़ सही नहीं है, लिबर्टी रैदर एक ही फ्रीडम की बात करता है, एक ही कंसेप्ट होता है और उसको एक लाइन में, एक स्टेटमेंट में हम समझ सकते हैं, यानी तीन चीज़ें लेकर एक्स वाई जी से हम समझ सकते हैं, जिसे कहते हैं ट्रायडिक कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी। इसमें एक्स होगा कोई इंडिविजुअल जो फ्री होगा किसी बाधाएं से, किसी कॉन्स्ट्रेंट से, उसे हम वाई कहेंगे। क्या करने के लिए? कुछ एक्शन लेने के लिए, और जो एक्शन है उसको जेड कहेंगे। For example, for example freedom of speech, यानी कोई इंडिविजुअल जो है कुछ लिखना चाहता है, कुछ बोलना चाहता है, कोई भाषण देना चाहता है, ये होगी फ्रीडम ऑफ स्पीच। अब इसके लिए ऑब्स्टेकल क्या हो सकता है? सेंसरशिप हो सकता है, वाई हो गया कॉन्स्टेंट। और वो क्या करना चाहता है? खुद को एक्सप्रेस करना चाहता है, अपने थॉट्स को, अपनी जो आइडियाज़ है उसको एक्सप्रेस करना चाहता है, तो एक्शन क्या हो गया यहाँ पर? जेड हो गया। इसी तरह फ्रीडम टू ट्रैवल और लीगल रिस्ट्रिक्शन वाई हो गया, और मूवमेंट करना चाहता है, कहीं जाना चाहता है, तो वो जेड हो गया, वो एक्शन हो गया। तो ये एग्जाम्पल से हमें वो समझाते हैं। लिबर्टी एज अटोनमी, ये जोसेफ राज अपनी book the morality of freedom में आइडिया देते हैं कि जो लिबर्टी को हम डिफाइन करते हैं ना, कि लिबर्टी का मतलब होता है कि किसी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए, स्टेट जो है बिल्कुल तरह इंटरवीन ना करे, बिल्कुल ही इंडिविजुअल को जो है फ्रीडम कर दे दे। कहते हैं ये लिबर्टी की ना सही डेफिनेशन नहीं है, लिबर्टी को एज ए अटोनमी ही हमें समझना चाहिए। अब वो अटोनमी का मतलब क्या है इसको समझते हैं। वो कहते हैं अटोनमी का मतलब ये नहीं होता कि, कि इंडिविजुअल जो है हर तरह की रिस्ट्रिक्शन या हर ऑब्स्टेकल से फ्री है, आपने ऐसे डिक्लेयर कर दिया। अटोनमी का मतलब होता है उस रैशनली सोच सके, उसके पास रिसोर्सेज भी हों मीनिंगफुल, ताकि वो उसमें से कुछ चूज़ भी कर सके और उन सब चीज़ों को इंजॉय कर सके, तब ही लिबर्टी के एक्चुअल मायने होंगे। एक एग्जाम्पल के तौर पर फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट ने कहा है कि आप फ्री है कि गाड़ी चला सकते हैं सड़कों पर, लेकिन उसका फ़ायदा क्या कहते हैं अगर उसके पास गाड़ी नहीं है, साफ सड़क ही नहीं है, गाड़ी सिखाने वाला ही नहीं है, तो लिबर्टी को हमेशा एज ए ऑटोनॉमी देखो कि अवेलेबल रिसोर्सेज होने चाहिए, वो इंसान भी रैशनली सोच रहा हो, उसके पास गुड ऑप्शन होनी चाहिए, तभी जाकर वो लिबर्टी को एंजॉय कर सकेगा ना। ऐसे तो सरकार कहेगी हमने कौन सा रोका, हमने तो पूरी लिबर्टी दे रखी, कहते पूरी ऐसी लिबर्टी देने का क्या फ़ायदा है। तो लिबर्टी एज ऑटोनॉमी के कंसेप्ट को समझने की हमें ज़रूरत है, रास कहते हैं। फिर आती है प्रोटेक्टिव एसोसिएशन की बात। नोजी कहते हैं प्रोटेक्टिव एसोसिएशन को इंडिविजुअल हायर करते हैं किस चीज़ के लिए, अपनी प्रॉपर्टी को, जो भी उन्होंने कमाया है अपनी पूरी लाइफ में उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। और प्रोटेक्टिव एसोसिएशन यहाँ पर कौन है, स्टेट है। स्टेट जो है प्रोटेक्ट करेगी उनकी वेल्थ को, उनकी प्रॉपर्टी को। और नोजी कहते हैं सिर्फ उसका काम है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, प्रोटेक्ट करना, जितनी मेहनत से वो काम कर रहे हैं, जो भी कमा रहे हैं उसको कोई छीन के ना लाया जाए, कोई चोरी ना कर दे, डाका ना डाल जाए, कोई उसके साथ फरेब ना कर जाए, स्कैम ना कर जाए। ये सारी चीज़ों से प्रोटेक्शन किसने देनी है, स्टेट ने देनी है। तो स्टेट का काम है सिर्फ इतना, इससे ज़्यादा उसको ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है, इसलिए मिनिमल स्टेट कहते हैं। फिर क्रिएटिव फ्रीडम का आइडिया आता है। मैकफर्सन कहते हैं कि इंडिविजुअल सिर्फ फ्री नहीं है कुछ करने के लिए या कोई प्रॉपर्टी पोजेस करने के लिए, रैदर उनके पास क्रिएटिव फ्रीडम होती है, यानी उन्होंने जो भी अभी तक पोजेस किया है उसको क्रिएटिवली वो यूज़ कर सकते हैं, अपने आसपास के माहौल को वो चेंज कर सकते हैं। तो क्रिएटिव फ्रीडम इसमें आ जाती है। अगर अब इसकी एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल कोई आर्टिस्ट है, वो पेंट करना जानता है, तो क्या करेगा, पेंटिंग कर करके बनाई जाएगा, बेची जाएगा, सिर्फ इतना ही काम करना है। कहते नहीं, वो क्रिएटिव फ्रीडम भी अपनी यूज़ करते हैं। आर्टिस्ट अपनी पेंटिंग्स के ज़रिए कुछ ऐसी तस्वीरें बनाते हैं जो लोगों को सोचने के लिए मजबूर करती है, सोसाइटी को चेंज होने के लिए मजबूर करती है, एक पॉजिटिव चेंज वो लेकर आ सकते हैं। ये होता है कि वो अपनी क्रिएटिव फ्रीडम का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो फ्रीडम में एक क्रिएटिव फ्रीडम का एंगल जो है वो मैकफेरसन जोड़ते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। आपने ये बताना है कैपेबिलिटी अप्रोच को लेकर मार्था नुस्बम ने एक लिस्ट तैयार की थी कुछ कैपेबिलिटीज़ की, इनमें से वो कैपेबिलिटी कौन सी नहीं है, नॉट इंक्लूडेड है। इसका राइट आंसर है option number C and D जो है वो उनकी लिस्ट में इंक्लूडेड नहीं है। इसको समझते हैं थोड़ा। आपको पता है कैपेबिलिटी अप्रोच सबसे पहले डेवलप किसने की थी, अमर्त्य सेन ने कही थी, लेकिन इसको लेटर ऑन कौन डेवलप कर रहा है, मार्था नुसबाम कर रहे हैं। इसको ये भी समझिए कि अमर्त्य सेन ने मना कर दिया था कि कैपेबिलिटी अप्रोच में हमें कोई कैपेबिलिटीज़ की लिस्ट तैयार करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हर सोसाइटी की अपने पर्सपेक्टिव होते हैं, अपनी ज़रूरतें होती हैं, इसलिए उनकी अपनी प्रायोरिटीज़ भी अलग रहेंगी और उनकी कैपेबिलिटीज़ भी उसी हिसाब से होनी चाहिए। तो मार्था नुसबाम कहते हैं कि नहीं, हमें एक कैपेबिलिटीज़ की लिस्ट तैयार कर लेनी चाहिए ताकि हम फोकस रहे, डायरेक्शनल रहे, तो एक थोड़ा सा समझने के लिए कि कौन-कौन सी कैपेबिलिटीज़ जो है होनी चाहिए और उस पर गवर्नमेंट को फोकस करना चाहिए कि ये इंडिविजुअल की कैपेबिलिटी को इंक्रीज़ किया जाए, इसका ध्यान रखा जाए।
उसमें आती है life, bodily health, bodily integrity, sense, imagination and thought, emotion, practical reason, affiliation, play, control over one's environment. ये सारी 9 जो लिस्ट है उन्होंने बनाई है और आप इसको एक बार अच्छे से देख लेना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि लक एगैलिटेरियनिज्म टर्म को किसने कॉइन किया है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, एलिजाबेथ एंडरसन ने किया है। चलिए इसको भी थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन में समझते हैं। Luck egalitarianism term Elizabeth Anderson किनके लिए कॉइन करती है? ये कॉइन करती है तब जब वो डिस्क्राइब कर रही है कुछ एगैलिटेरियन थिंकर्स को। डिस्क्राइब करने के लिए, कैटेगराइज करने के लिए कहती है कि ये सारे थिंकर लक एगैलिटेरियनिज्म थ्योरी से बिलोंग करते हैं। लक एगैलिटेरियनिज्म क्या है? लक एगैलिटेरियनिज्म सोशल जस्टिस की ऐसी थ्योरी है जो कहती है दो तरह के लक पाए जाते हैं। एक होते हैं ब्रूट लक, जिसे हम कहते हैं भाग्य खराब होना, बहुत ही बदकिस्मत होना, ब्रूट लक। और दूसरा होता है ऑप्शन लक। अब ब्रूट लक क्या है? ब्रूट लक वो होता है जो आपके कंट्रोल में नहीं है, आप डिसेबल पैदा हो गए, जहाँ आपके साथ कोई बड़ा एक्सीडेंट हो गया, जहाँ फिर आप किसी डिजास्टर में फंस गए, ये सारे ब्रूट लक है। इसमें आपकी कोई गलती नहीं थी, लेकिन फिर भी आपके साथ ये सारे हादसे हुए हैं। और लक एगैलिटेरियनिस्ट जो थिंकर है वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं ब्रूट लक पर हमें काम करने की जरूरत है, ऐसे लोगों की मदद करने की जरूरत है, ऐसे लोगों को हमें कॉम्पनसेट करना चाहिए। और दूसरा लक होता है ऑप्शन लक, जो आपकी चॉइसेस की वजह से आपके साथ चीज़ें होती है, क्योंकि आपने चॉइस किया, जैसे आपने कोई लॉटरी खरीद ली या कोई ख़राब इन्वेस्टमेंट आपसे होगी, ये सारे ऑप्शन लक हो सकते हैं। और लक एगैलिटेरियनिज्म ये कहते हैं कि ऑप्शन लक में इंडिविजुअल ने चॉइसेस लिए, वो खुद जिम्मेवार है, इसलिए वहाँ पर हमें कंपनसेट करने की या उनकी मदद करने की ज़रूरत नहीं है। एंडरसन इसी चीज़ को क्रिटिसाइज करते हैं, कहते हैं ये जो सारे थिंकर है ना, egalitarian thinker, Dworkin, Aronson, Cohen, Rokowski, Romer, Van Parijs, ये सारे थिंकर एक चीज़ बोल रहे हैं कि इनके कंसेप्ट में एक फ्लॉ है। वो फ्लॉ क्या है? वो ये कहते हैं कि एगैलिटेरियन थ्योरी किस चीज़ पे फोकस करती है? वो सबको साथ लेकर चलती है, सबके लिए इक्वल रिस्पेक्ट शो करती है, सबके लिए कंसर्न शो करती है, सबके लिए वो संवेदनशील है। लेकिन एगैलिटेरियन थिंकर ये बोल रहे हैं वो सबके लिए नहीं हो रहे। वो कहते हैं ब्रूट लक के लिए तो हम हो रहे हैं, लेकिन जिन्होंने लाइफ में कुछ ऐसे चॉइसेस ले ली और उनसे वो गलतियां हो गई, वो गलतियों के लिए खुद ही जिम्मेदार है, उन्हें खुद ही उसका जो है कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने होंगे। एंडरसन ये कह रहे अगर हमें उनकी भी मदद करने की ज़रूरत है, उनकी ओर भी हमें ध्यान देने की ज़रूरत है, ऐसा नहीं कि आपने उनको अपनी हालत पे छोड़ ही दिया है, उनको भी साथ लेकर चलने की ज़रूरत है। ये एलिजाबेथ एंडरसन कहते हैं। चलिए अब सॉल्व करते हैं वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के क्वेश्चंस को। इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है उसमें आप मैकियावेली की दो स्टेटमेंट दी है, उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, स्टेटमेंट 1 फॉल्स है, स्टेटमेंट नंबर 2 ट्रू है। कैसे, उसको हम एक्सप्लेनेशन में समझते हैं। मैकियावेली ने जो भी स्टेट के बारे में बात की है या उसकी यूनिटी के बारे में बात की है, वो उन्होंने अपने प्रिंस की बुक में की है, ना कि हिस्ट्री ऑफ फ्लोरेंस में की है, इसलिए वो स्टेटमेंट गलत थी। मैकियावेली जो है लिबर्टी और रिपब्लिकनिज्म की अगर इंपॉर्टेंस की बात करते हैं, कहाँ पर करते हैं? अपनी डिस्कोर्स वाली बुक में करते हैं, ये आपने ध्यान रखना है।
अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि थॉमस हॉब्स ने नेचुरल लॉ दिए हैं कुछ, ठीक है, वो नेचुरल लॉ कौन कौन से हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, ए बी ई है, बाकी दो नहीं है। कैसे नहीं है, चलिए इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। हॉब्स ने नाइनटीन नेचुरल लॉ की लिस्ट दी है कि नाइनटीन नेचुरल लॉ होते हैं जो ये कंडीशन इस्टेब्लिश करते हैं कि एक अच्छी तरह से लाइफ जो है इंडिविजुअल जी सके, और ये ऐसे लॉ होते हैं जो चेंज नहीं हो सकते। तो वो नाइनटीन में से कुछ पांच जो है उससे ये क्वेश्चन प्रिपेयर किया गया है। तो वो पांच कौन कौन से हैं? सबसे पहले है शांति की तलाश करना, seek peace and follow it. फिर है आपका जो नेचुरल राइट है कुछ प्रॉपर्टीज को लेकर, उसको अबंडन कर दो। फिर है individual must honour their contract, अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं जिससे स्टेट जन्म लेती है उसको कॉन्ट्रैक्ट को ऑनर करना ही होगा। फिर है peace lay in mutual confidence. Question में दे रखा था कि म्यूचुअल कॉन्फिडेंस में पीस नहीं होता, नहीं, ये जो पीस आएगा समाज में, सोसाइटी में शांति आएगी, वो इसीलिए आएगी कि इंडिविजुअल एक दूसरे को ट्रस्ट करते हैं। अगर वो ट्रस्ट ही नहीं करते तो किसी तरह का कोई पीस की संभावना नहीं है, चाहे स्टेट या सुप्रीम अथॉरिटी कुछ कर ले। फिर इसी के साथ उन्होंने कहा है सुप्रीम पावर हमेशा सुप्रीम अथॉरिटी के साथ को इंसाइट करनी चाहिए, मतलब जो अथॉरिटी है उसके पास सारी पावर होनी चाहिए, एब्सोल्यूट पावर की यहाँ पर बात की जा रही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको दो लिस्ट दी है, उसके अकॉर्डिंगली आपने इनको मैच करना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। कैसे वो भी देखते हैं। सबसे पहले आता है साइकोपैथोलॉजी ऑफ ऑप्रेशन का आइडिया दिया है फ्रांस फानो ने। फ्रांस फानो क्या है, एक साइकेट्रिस्ट है। तो इन्होंने किस पे स्टडी की थी, जो कॉलोनियलिज्म या ऑपरेशन के मेंटल इफेक्ट होते हैं उस पे स्टडी की थी। तो इन्होंने ये कहा कि कॉलोनियलिज्म में जैसे रेसिज्म होता है, जो वायलेंस होती है, उसका मानसिक प्रभाव कौन से होते हैं, उसके मेंटल इफेक्ट कौन से होते हैं, इसके बारे में उन्होंने बताया था। फिर आता है mass line by Mao Zedong. Mass line जो है एक लीडरशिप अप्रोच थी। इसका मतलब होगा कि जो माओ की पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टी, वो लोगों की बातें सुनेगी, उनके आइडिया सुनेगी, उनकी डिमांड को सुनेगी, वो क्या चाहते हैं, ये सारी चीज़, क्या मुश्किलों से गुजर रहे हैं, क्या प्रॉब्लम्स है, ये सारी चीज़ें सुनेगी और उसके बेसिस पे कम्युनिस्ट पार्टी जो है पॉलिसीज़ बनाएगी, डिसीजन लेगी। ये सारी चीज़ें मास लाइन में करनी इसलिए ज़रूरी है कि वो अगर लोगों को अच्छे से तरह से समझते हैं, जानते हैं, तो पार्टी को गाइडेंस भी अच्छी जो है डायरेक्शन मिल जाएगी। इसलिए मास लाइन की अप्रोच को वो डेवलप करते हैं। फिर इसके साथ ओवरलैपिंग कंसेंसस का जो आइडिया है वो किसने दिया है, जॉन रॉल्स ने दिया है। ये आइडिया बेसिकली क्या है, एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी या एक स्टेबल सोसाइटी स्टैब्लिश करना चाहता है। जॉन रॉल्स कहते हैं देखो हमारे डिफरेंट डिफरेंट व्यूज़ हो सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को लेकर डिफरेंट पर्सपेक्टिव हो सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होगी जहां पर हम एग्री करेंगे, वो है ओवरलैपिंग कंसेंसस। वो कौन सी होती है, जैसे कि वो कहते हैं कि कहीं पर कॉमन ग्राउंड पे हमें एग्री करना होगा। फॉर एग्जांपल कोई एक व्यक्ति चाहता है कि मुझे फ्रीडम मिलनी चाहिए और मुझे कोई भी उस फ्रीडम में इंटरफेयर ना करे, डिस्टर्ब ना करे। अगर वो चाहता है तो इसके लिए ज़रूरी है कि बाकी भी सेम चाहेंगे तो हर एक इंसान जो है अपने लिए लिबर्टी मांगेगा और चाहेगा कि दूसरे उसकी लिबर्टी में इंटरफेयर ना करे। तो कहीं ना कहीं पर ये एक कंसेंसस आ जाएगा कि हाँ, लिबर्टी सबके लिए ज़रूरी है। अगर मुझे मेरे लिए लिबर्टी चाहिए तो ये ज़रूरी हो जाता है कि मैं दूसरों को भी लिबर्टी दूँ, तभी जाकर मेरी लिबर्टी को कोई अच्छे से रिस्पेक्ट करेगा। तो इसे ओवरलैपिंग कंसेंसस का आइडिया कहते हैं। फिर आता है डेमोक्रेटिक सेंट्रलिज्म, लेनिन ने दिया है। इसका सिंपली मतलब यही है कि एक पार्टी में जब डिस्कशंस होती है, मीटिंग्स होती है, सारी चीज़ें सुनी जाती है कि पार्टी के मेंबर क्या कह रहे हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पर होती है और फिर उसके बेसिस पे डिसीज़न लिया जाता है। लेकिन एक बार जब डिसीज़न ले लिया जाता है फिर उस डिसीज़न को कोई वॉयलेट नहीं कर सकता, फिर ऑपोजिशन या उसमें डिसेंट की कोई भी गुंजाइश नहीं रहती। इसे कहते हैं डेमोक्रेटिक सेंट्रलिज्म। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कार्ल मार्क्स ने जो स्टेट के आइडियाज़ दिए हैं, तो वो स्टेट के आइडियाज़ को देते वक्त कुछ चीज़ों से, कुछ फैक्टर से इन्फ्लुएंस हुआ था, वो लिस्ट दी गई और आपने बताने में से कौन से ठीक है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, ए और डी से हुआ था। चलिए इसको भी थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। तो कार्ल मार्क्स का एक वर्क है एटीन्थ ब्रूमेर ऑफ लुई बोनापार्ट, जो कब होता है, 1852 में पब्लिश होता है। यहाँ पर वो एडवाइस करते हैं कि ब्यूरोक्रेटिक और ज़्यादा पावरफुल जो स्टेट है उसको बिल्कुल डिनाउंस कर देना चाहिए। प्रोलेटेरिएट को वो एडवाइस करते हैं कि इसको डिस्ट्रॉय कर दो, ख़त्म कर दो, ऐसी स्टेट एग्जिस्टेंस में नहीं होनी चाहिए एक रेवोल्यूशन के थ्रू। क्यों करते हैं या कौन से फैक्टर उनको इन्फ्लुएंस करते हैं ये सारी चीज़ें? सबसे पहले तो फ्रेंच स्टेट को लेकर जो उनका परसेप्शन है, उनका जो एनालिसिस है उस चीज़ को लेकर, फिर 1848 की जो रेवोल्यूशन है जो यूरोप में आती है उसको लेकर इन्फ्लुएंस होते हैं, फिर कू देतात जो आता है नेपोलियन थर्ड का जो तख्ता पलट होता है उस चीज़ को लेकर इन्फ्लुएंस होते हैं और उसके बेसिस पे ये सारे आइडियाज़ देते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे दो स्टेटमेंट दी गई है असर्शन और रीजन की, उसके बेसिस पे आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। चलिए अब इसको एक्सप्लेनेशन में हम समझते हैं। जॉन लॉक ने एक कंसेप्ट दिया जिसे कहते हैं तबुला रासा। तबुला रासा एक लैटिन वर्ड है, इसका मतलब होता है ब्लैंक स्टेट। जॉन लॉक ये कहते हैं कि बाय बर्थ जब ह्यूमन पैदा होता है तो उसका मन, माइंड कह लो, वो बिल्कुल ब्लैंक स्टेट होता है, उसमें ना कोई आइडियाज़ है, ना प्रिंसिपल्स है, ना उसको कोई ज्ञान है। आप उसमें सारी चीज़ें लिखते हो, भरते हो, वो सोसाइटी से सारी चीज़ें ग्रेस्प करता है, जैसे जैसे बड़ा होता है आसपास के माहौल से सीखता जाता है। वैसे वो क्लीन स्लेट लेता है, बिल्कुल ब्लैंक रहता है। इसका मतलब नेचर वर्सेस नर्चर की डिबेट में जॉन लॉक जो है नर्चर कहते हैं कि अगर अच्छे से कोई ट्रेन कर दे, अच्छे से कोई स्किल्स सिखा दे, अच्छे से नॉलेज कर दे तो वैसा इंसान बन जाएगा। कोई पीछे से सारी चीज़ें सीख कर नहीं आता, रादर वो एक ब्लैंक स्टेट लेकर पैदा होता है। ये जॉन लॉक का मानना था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे दो स्टेटमेंट दी गई है और उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है option number four. Statement one is false but statement two true है। कैसे, उसको समझते हैं।
सबसे पहले तो है कि मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट जो है एडमायर नहीं कर रही है, क्रिटिसाइज कर रही है। किसको कर रही है? एडमंड बर्क को और जीन जैक रूसो को। क्यों कर रही है? क्योंकि इन दोनों के व्यू थे कि वुमेन जो है वो इन्फीरियर होती है मेंस से। तो ये कहते हैं ये जो चीज़ है ना, ये वुमेन की जो वीकनेस बता रहे हैं ये गलत बता रहे हैं, ऐसे नहीं होता। वो इसलिए वीक है जब मॉरल इन्फीरियर इसलिए हो गई है क्योंकि उसको ढंग से एजुकेशन ही नहीं दी गई, इंटेलेक्चुअल और मॉरल डेवलपमेंट उसकी अच्छे से की नहीं गई है। नेचुरली ऐसा नहीं है, ये सोसाइटी ने ऐसा कर रखा है। तो इसलिए कहते हैं अगर सोशल और कल्चरल नॉर्म्स बदल दिए जाए जो वुमेन को रिस्ट्रिक्ट ना करे एजुकेशन लेने से, तो, तो उनकी जो हालत दिख रही है वो बदल जाएगी, उनकी भी अपलिफ्टमेंट हो जाएगी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपको जे एस मिल के द्वारा ह्यूमन एक्शन को लेकर कुछ एस्पेक्ट दिए गए हैं कि कब एक्शन लेते हैं, किस बेसिस पे लेते हैं, वो एस्पेक्ट आपने बताना है कौन कौन से इनमें से ठीक है। इसका राइट आंसर है third, A C D J S Mill बात करते हैं। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो जे एस मिल कहते हैं ह्यूमन कोई एक्शन लेता है तो उसके तीन पहलू होते हैं, तीन एस्पेक्ट होते हैं क्यों लेता है। सबसे पहला होता है मॉरल एस्पेक्ट, कि उसने समाज से कुछ मॉरल और एथिकल नॉर्म सीख रखे हैं और उसके अकॉर्डिंगली वो एक्शन लेता है। फॉर एग्जाम्पल, आप रास्ते पर जा रहे हो, किसी का वॉलेट गिर गया, अब आप कैसे डिसीजन लोगे, एक्शन कैसे लोगे? या तो आप मेरे मन में बेईमानी आएगी कि नहीं मैं वॉलेट खुद रख लेता हूँ, या फिर आपने समाज से जो एथिकल नॉर्म सीख रखे हैं कि नहीं ईमानदार रहना है, आपने बेईमानी नहीं करनी है, जिसकी जो चीज़ है उसको लौटा देनी है, तो आप उसके अकॉर्डिंगली एक्शन दोगे। तो एक मॉरल एस्पेक्ट हो गया। एक होता है एस्थेटिक एस्पेक्ट, इसमें आप मोरालिटी के बेसिस पे एक्शन लेते हो, आपको लगता है कि कौन सी चीज़ मुझे ज़्यादा पसंद आ रही है, यानी ब्यूटी और सेंसरी एक्सपीरियंस को देखनी हो तो कहाँ घूमने जाना है, पहाड़ों में घूमने जाना है, बीच पे जाना है, तो ये सारी चीज़ें कैसे डिसीजन लेते हो, एस्थेटिकली आप देखते हो कि मुझे क्या चीज़ पसंद है। इसी के साथ एक तीसरा भी एस्पेक्ट है, वो है सिंपैथेटिक एस्पेक्ट। आप तब भी एक्शन लेते हो जब आप दूसरे के साथ सिंपैथाइज करते हो, सहानुभूति जाहिर करते हो कि उसके साथ सही नहीं है या गलत नहीं हो रहा, बेचारा ठीक नहीं है, दुखी है, या उन तो मुझे उसको सपोर्ट करना चाहिए, गाइड करना चाहिए, तो उसी हिसाब से भी आप एक्शन लेते हो। ये तीन एस्पेक्ट मॉरल, एस्थेटिक, सिंपैथेटिक जो है जे एस मिल ने दे रखे हैं, ये आपने भूलने नहीं है। हम अगले क्वेश्चन की अब बात करते हैं। बैनल्टी ऑफ इविल का कंसेप्ट इनमें से किसने दिया है, वो आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है option number third, Hannah Arendt ने दिया है। बैनल्टी ऑफ इविल का कंसेप्ट एरेंट का मतलब क्या है? वो कहते हैं कि इविल एक्शन जो है वो कोई भी ऑर्डिनरी इंसान भी कर सकता है, ज़रूरी नहीं है कि कोई मॉन्स्ट्रस इंडिविजुअल है जब बहुत ही ख़राब इंसान होगा तब जाकर ही वो इविल एक्शन लेगा। एक रोज़मर्रा की ज़िंदगी में नाइन टू फाइव जॉब करने वाला भी बहुत ही खतरनाक इविल एक्शन ले सकता है। हम सब में एक बहुत बड़ा शैतान होता है, कभी भी बाहर आ सकता है। बैनल्टी ऑफ इविल में ये समझाया था, जब खास करके जर्मनी में ज्यूइस की किलिंग हो रही थी तो उन्होंने बताया था तो कैसे ऑर्डिनरी पीपल जैसे ऑफिसर हो गए तो कितनी किलिंग में वो इन्वॉल्व हो जाते हैं, कैसे हो गए। तो हैना एरेंट ने इस चीज़ को समझने की कोशिश की थी और वहाँ से बैनल्टी ऑफ इविल का कंसेप्ट लेकर आते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपसे पूछा गया कि यूडेमोनिया का मतलब क्या है, इस टर्म को आपने एक्सप्लेन करना है या देखना है इसमें से कौन सा करेक्ट है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, Ultimate goal and highest good for human being, इसको समझते हैं। कंसेप्ट किसने दिया है? अरिस्टोटल ने दिया है। यूडेमोनिया होता है कि लाइफ का आपको जब पर्पस मिल जाता है, अल्टीमेट गोल मिल जाता है, और ये आपके लिए एक हाईएस्ट गुड बनती है, एक हैप्पीनेस का कारण बनती है, ये अलग तरीके का प्लेजर देती है, वो नहीं टेम्परेरी नहीं होता इसमें। तो आपको लक्ष्य मिल जाता है, गोल मिल जाता है और आप में को उसमें ही मज़ा आने लगता है। फॉर एग्जांपल, आप अगर टीचिंग करियर में जाने लगे हो तो आपको लगता है कि मैं टीचिंग में ही जाऊंगा, टीचिंग में मुझे वो फुलफिलमेंट मिल रही है, तो ये आपके लिए अल्टीमेट गोल बनने वाला है। फॉर एग्जांपल, अगर एरिस्टोटल को ले लिया, उसके लिए अल्टीमेट गोल लाइफ का था कि फिलॉसफी करनी है, नॉलेज में इन्वॉल्व होना है, बहुत खूब सारा ज्ञान लेना है, ज्ञान देना है, तो उस चीज़ में वो ज़्यादा उन्हें खुशी मिलती। ये होता है ultimate goal in the life. ये नहीं कि टेम्परेरी सुख कहीं से मिल रहा है वो कर लिया, फिर वहाँ से सुख मिलना बंद हो गया, फिर वो कर लिया, ऐसी चीज़ें नहीं है, जंप नहीं होती है। तो अल्टीमेट गोल जो है वो कुछ अलग तरीके से होते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कन्फ्यूशियस ने कहा है विजडम को गेन करने के लिए कौन से तरीके होते हैं वो बताना। इसका राइट आंसर है option number 4, 1, third and fourth, यानी 2 जो है इम्प्लीकेशन नहीं होता। इसको थोड़ा सा हम एक्सप्लेनेशन में समझते हैं कि कौन-कौन से तरीके फिर होते हैं। जैसे कि आता है सबसे पहले रिफ्लेक्शन, ये कहते हैं सबसे सही तरीका है, नोबलेस्ट वे है। नोबलेस्ट वे है आप चिंतन करते हो, आप देखते हो मुझसे क्या गलत हो रहा है, मैं क्या सही कर रहा हूँ, क्या करना चाहिए, ये चीज़ें क्यों हैं। जब आप अपने अंदर क्वेश्चन करना शुरू करते हो, सवाल खड़े करते हो। फिर होता है इमिटेशन, ये सबसे आसान तरीका है, आपने दूसरे को नकल कर लिया। फॉर एग्जांपल, कोई आपसे ज़्यादा समझदार इंसान है, या बड़ा फिलोसफर है, बड़ा स्कॉलर हो, वो जो जो कर रहा है या जो जो उसने कहा है, आप उसके मार्गदर्शक बन जाते हो, उसी पर चलते हो कि उसने जो कहा वो करूँगा। बिटरेस्ट वे होता है एक्सपीरियंस से विजडम गेन करना, यह सबसे ज़्यादा कठिन वे है विजडम को गेन करने के लिए। चलिए अब सॉल्व करते हैं इंडियन पॉलिटिकल थॉट के क्वेश्चंस को। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वो है दो स्टेटमेंट को लेकर, उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 3, स्टेटमेंट 1 ट्रू है लेकिन स्टेटमेंट 2 फॉल्स है। कैसे, इसको समझते हैं हम। शास्त्रा का मतलब यही होता है rule, command, code of law and science, तो इसलिए ये स्टेटमेंट ठीक थी। लेकिन जो दूसरी स्टेटमेंट दे रखा था कि धर्मशास्त्रा जो है हिंदी टेक्स्ट से बिलोंग करता है, वो हिंदी से नहीं करता, वो संस्कृत टेक्स्ट है, इसलिए ये स्टेटमेंट कंफ्यूज कर सकती थी और डाली थी आपके लिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको दो लिस्ट दे रखी है, उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर को मैच करना है। वीडियो को पॉज करके आराम से देखिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 3। इसको भी हम देखते हैं कि किसका कंसेप्ट क्या-क्या है। सबसे पहले आता है जो षटगुण नीति है, जिसको फॉरेन पॉलिसी की नीति कहा जाता है, वो किसकी है? कौटिल्य ने दी है षटगुण नीति। उसमें उसने 6 मेथड बताए हैं जो एक किंग या स्टेट या कोई कंट्री अडॉप्ट कर सकती है। सबसे पहले आता है इसमें संधि करना, अगर आपका दुश्मन स्ट्रॉन्ग हो तो उसके साथ संधि कीजिए। दूसरा आता है संधि तोड़ना, विग्रह।
उसमें होता है कि अगर आप स्ट्रांग हो गए हो तो आप संधि तोड़ दीजिए। तीसरा होता है आसन टू सिट, अपनी एनिमी के टेरिटरी के पास जो है फोर्सेस को स्टेशन करना शुरू कर दीजिए, जैसे चाइना इंडिया के लिए करता रहता है। फिर आता है यन, जैसे मूवमेंट कहते हैं, यानी मिलिट्री एक्सरसाइज करना। आज भी कितनी कंट्री मिलिट्री एक्सरसाइजेस करती है अपनी एनिमी के टेरिटरी के आसपास उसे डराने के लिए। समश्रय, जिसे ऑब्जेक्टिव कहते हैं, कहते हैं जिसके साथ आपके सिमिलर ऑब्जेक्टिव मैच कर रहे हैं आप उनके साथ हाथ मिला लीजिए। तभी तो ऐसे ग्रुप बनते हैं, क्वाड, ब्रिक्स या और जी ट्वेंटी या फिर नॉन अलाइन बना था ग्लोबल साउथ, क्यों बनते हैं? क्योंकि ऑब्जेक्टिव उनके सिमिलर हो जाते हैं। फिर आता है द्वैत भाव, ड्यूल पॉलिसी फॉलो कीजिए, यानी इसका मतलब है एक कंट्री के साथ दोस्ती कीजिए, दूसरे का साथ दुश्मनी कीजिए। क्यों करना है ऐसा? क्योंकि कहते हैं कि दो फ्रंट पे दुश्मनी लेना ठीक नहीं है, दो फ्रंट पे वॉर लड़ना ठीक नहीं है। तो आपको दुश्मन और दोस्त दोनों चाहिए फॉरेन पॉलिसी में, इंटरनेशनल रिलेशन में, अगर सर्वाइव करना है आपने। तो दूसरा देखते हैं, नियो वेदांत का आइडिया किसने दिया? विवेकानंद ने दिया। वो क्या कहते थे इस फिलोसफी में? वो स्पिरिचुअलिटी की बात करते हैं। वो सेल्फलेस सर्विस यानी कर्मयोग या डिवोशन, भक्ति योग, मेडिटेशन, ध्यान योग की बात करते हैं। कहते हैं ये सारी चीज़ें क्या है? स्पिरिचुअल ग्रोथ को अचीव करने के लिए। वो कहते हैं इससे इंडिविजुअल की ट्रांसफॉर्मेशन तो होगी होगी पर्सनल, इससे सोसाइटी की भी बेटरमेंट जो है साथ में आएगी। बरानी ने चार तरह की आर्मी दी है। सबसे पहली आर्मी है इन्फेंट्री, जो फ्रंट फुट पे काम करते हैं, फुट सोल्जर। फिर आती है कैवलरी, घुड़सवार जो साथ में चलते हैं। फिर आते हैं वार एलिफेंट, युद्ध हाथी। फिर आती है ऑक्सिलरी यूनिट, सहायक इकाइयाँ आती है, इसमें बोट आ गए, स्पाई आ गए यानी जासूस आ गए, ये सारी छोटी मोटी और चीज़ें आ गई जो वार में काम आती है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट में आपसे है सिंथेटिक यूनिवर्सलिज्म का आइडिया किसने दिया है? रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया। रविंद्रनाथ टैगोर इस आइडिया में बेसिकली क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि हम मानते हैं कि डिफरेंट कल्चर पाए जाते हैं, डाइवर्सिटी है, उसको समझना होगा, उसको एक्सेप्ट करना होगा कि ये डिफरेंट कल्चर पाए जाएंगे, और इसके साथ हमें इंसानियत को भी एक्सेप्ट करना होगा कि हमें कुछ कॉमन चीज़ें भी हैं। तो इसमें एक बैलेंस ढूंढना होगा, तो डिफरेंसेस को सेलिब्रेट करना होगा, कॉमनैलिटीज़ को भी साथ में देखना होगा और देखना होगा क्या क्या चीज़ें हमारे में कॉमन है, दूसरे लोगों को समझना होगा, इससे पीस भी बढ़ेगा। सिंथेटिक यूनिवर्सलिज्म का आइडिया टैगोर का ये कहता था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये आपको एक कोट दिया गया है, वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ लीजिए, फिर सोचिए ये कोट किसका है, फिर बाद में मैं एक्सप्लेन करूंगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, पंडिता रामाबाई ने दिया है। इस कोट को थोड़ा सा समझते हैं, क्या कहना चाहते हैं पंडिता रामाबाई इस कोट में। वो कहते हैं अगर आपने अपने भगवान को देखना है कि कैसे वर्क करता है, उसका किंगडम कैसा हो सकता है, तो आपको इमेजिन करने की ज़रूरत नहीं है, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। आप देखिए एक्चुअली भगवान की वर्किंग कैसे हो रही है, कैसे पता चलेगा? आप दुनिया देखिए, आसपास देखिए, हिस्ट्री देखिए, क्या क्या होता आ रहा है, अब अब क्या हो रहा है, कैसे वर्क करता है, ह्यूमन नेचर कैसे वर्क करता है, ये सारी चीज़ें देखेंगे। स्मॉल स्केल में ही चाहे देखिए, इम्परफेक्ट फॉर्म में भी देखिए, आपको लगेगा कि कुछ चीज़ें ठीक नहीं चल रही है, कुछ एरर भी आपको दिखाई देंगे, ये सब कुछ दिखाई देगा, लेकिन आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें डेमोस्ट्रेट होने लगेगी, वास्तविक प्रदर्शन जो है वो दिखने लगेगा कि कैसे जो है गॉड की वर्किंग चल रही है। इस स्टेटमेंट में वो ये बताना चाहते थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें आपको कुछ स्टेटमेंट दे रखी है टैगोर के नेशनलिज्म को लेकर, वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़िए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर Two, A B D statement जो है वो करेक्ट है। हम चलिए समझते हैं एक एक करके इन सभी स्टेटमेंट को। रविंद्रनाथ टैगोर क्या कहते हैं? कहते हैं नेशनलिज्म जो है ना वो नैरो या अग्रेसिव नहीं होना चाहिए। चाहे आप अपनी कंट्री के साथ प्यार करते हैं, आप में देशभक्ति की भावना है, बट इसका मतलब ये नहीं कि आप दूसरी कंट्री या दूसरे लोगों के साथ नफरत करें और उनके साथ कन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व होना चाहिए। ये नेशनलिज्म सही नेशनलिज्म नहीं है। फिर दूसरी चीज़ वो क्या यूनिवर्सलिज्म का आइडिया देते हैं कि एक यूनिवर्सलिज्म की स्पिरिट होनी चाहिए, ह्यूमैनिटीज़ की जो शेयर वैल्यूड होती है यानी इंसानियत जो सबसे बड़ा धर्म होता है, टैगोर कहते हैं उस चीज़ को फॉलो करना चाहिए। फिर Tagore European idea of nationalism के अगेंस्ट है, कहते हैं जो यूरोप का नेशनलिज्म से आइडिया है, क्योंकि नेशनलिज्म का आइडिया की शुरुआत वहाँ से हो रही है, कहते हैं इसने वार को, वेपन को, वायलेंस को जन्म दिया है। ऐसा नेशनलिज्म आप कभी भी फॉलो मत कीजिए। इसलिए वो एक्सट्रीम नेशनलिज्म, जो यूरोप का नेशनलिज्म है वो मानते थे वो एक एक्सट्रीम नेशनलिज्म है। ऐसे नेशनलिज्म को लेकर वो क्रिटिसाइज़ करते हैं, कहते हैं ये लोगों को, कल्चर्स को डिवाइड करता है। इसलिए जो नेशनलिज्म होना चाहिए कैसा होना चाहिए, इंक्लूसिव होना चाहिए, स्पिरिचुअली गाइडेड होना चाहिए, ये रविंद्रनाथ टैगोर कहते हैं। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। असर्शन और रीजन की दो स्टेटमेंट दी गई, उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। कैसे उसको समझते हैं। औरबिंदो कल्चरल नेशनलिज्म का कंसेप्ट देते हैं, कहते हैं कल्चरल नेशनलिज्म का मतलब ये नहीं कि हमने पॉलिटिकल कोई ऑब्जेक्टिव अचीव करना है या कोई पावर में आना या ऐसी चीज़ें हासिल करनी है। कल्चरल नेशनलिज्म का आइडिया इस सब मोटिव से थोड़ा बियॉन्ड है, एक अलग आइडिया है। कैसे? क्योंकि ये आइडिया नेशनलिज्म को एज ए रिलीजियस एक्ट देखता है और कहते हैं कि नेशनलिज्म या राष्ट्रवाद की भावना है या राष्ट्रवाद को अच्छे से फॉलो करना है, कोई नेशनलिस्ट मूवमेंट चल रही है, उसको इस तरह से देखा जाता है कि ये एक धार्मिक कर्म है और भगवान की इच्छा है कि आप ये सारी चीज़ें करो। और इसके साथ औरबिंदो की जो स्पिरिचुअलिटी की समझ या स्पिरिचुअलिज्म की समझ है, वो कहते हैं कि स्पिरिचुअलिज्म से सिर्फ इंडिविजुअल की स्पिरिचुअल ग्रोथ नहीं होती, अगर वो मेडिटेशन कर रहा है या और चीज़ों में फॉलो कर रहा है या स्पिरिचुअलिज्म की नॉलेज ले रहा है, इसके साथ साथ सोसाइटी की ट्रांसफॉर्मेशन होने की भी पावर रखता है, पूरे वर्ल्ड को ट्रांसफॉर्म करने के भी पावर रखता है। क्या? स्पिरिचुअलिज्म। ये औरबिंदो के व्यू थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दो लिस्ट को आपने मैच करना है, एक लिस्ट में पॉलिटिकल पार्टीज और दूसरे लिस्ट में एसोसिएटेड थिंकर दिए हैं, किस पार्टी से कौन सा थिंकर बिलोंग करता था। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। चलिए इसको भी हम एक्सप्लेनेशन में देखते हैं। Radical democratic party M N Roy, independent labour party से कौन? B R Ambedkar, Congress socialist party Ram Manohar Lohia, Bharatiya Jansangh Deendayal Upadhyay. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछ रखा है, दो स्टेटमेंट दे रखी है सावरकर और उसके हिंदुत्व को लेकर, और उसके अकॉर्डिंगली आपने बताना है क्या सही है क्या गलत है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। पहली स्टेटमेंट ठीक है लेकिन दूसरी फॉल्स है। इसको भी थोड़ा सा हम समझते हैं कि कैसे। सावरकर ने जो अपनी बुक लिखी है एसेंशियल्स ऑफ हिंदुत्व, जिसको हिंदुत्व हु इज़ ए हिंदू के नाम से भी जाना जाता है, उसमें हिंदुत्व की थ्योरी दी थी। 1923 में पब्लिश होती है। स्टेटमेंट टू में जो दे रखा था पब्लिशिंग ईयर वो गलत था।
तो एसेंशियल ऑफ हिंदुत्व में सावरकर ने क्या कर रखा है, हिंदुत्व का आइडिया दे रखा है, जिसमें वो मानते हैं कि एक मजबूत और यूनिफाइड इंडिया की ज़रूरत है। किसके बेसिस पर ऐसा मजबूत और यूनिफाइड इंडिया बनेगा? हिंदू धर्म के आधार पर यह बनेगा। इसमें वो कहते हैं हिंदू इंटरेस्ट को, हिंदू कम्युनिटी को प्रोटेक्ट करना और उसको कंसोलिडेट करना, सारी बातें हिंदुत्व की इसमें आती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको कहा है बी आर अंबेडकर की जो बुक है वो बताओ इनमें से कौन सी है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, इजी था, अनाइलेशन ऑफ कास्ट। तो इसमें थोड़ा सा समझ लेते हैं, अनाइलेशन ऑफ कास्ट जो है वो कब लिखा जाता है, 1936 में लिखा जाता है। ये क्या है, ये अभी बुक की फॉर्म में है, लेकिन ये तैयार किया गया था एक स्पीच की फॉर्म में। तो इस बुक का सेंट्रल थीम क्या है, इसमें क्रिटिसाइज कर रहे हैं वो कास्ट को, कास्ट को कंडेम कर रहे हैं कास्ट सिस्टम को, और वो कहते हैं कि कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को कैसे इरेडिकेट किया जाए, ये अर्जेंट नीड है। और बात करते हैं कि कास्ट सिस्टम को बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया जाए। अनाइलेशन, अनाइलेशन का मतलब यही होता है कि बिल्कुल ख़त्म कर देना। तो सारा थीम इसी चीज़ पर चर्चा करता है, उस चीज़ पर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दो स्टेटमेंट दी गई है और उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1। तो देखते हैं ये स्टेटमेंट में क्या-क्या दे रखा था। सबसे पहले चीज़ है, जयप्रकाश नारायण ने बिहार मूवमेंट को लेड किया, नाइनटीन सेवेंटीज़ में किया। इसे बाद में किस से नाम से जाना जाता है, टोटल रेवोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। तो टोटल रेवोल्यूशन की मूवमेंट किसने लीड की, ये पूछा गया, तो जयप्रकाश नारायण ही इसका आंसर होगा। ये बिहार की एक मूवमेंट थी, सोशो पॉलिटिकल मूवमेंट थी। क्या एम था इसमें, जो बिहार में करप्शन चल रही थी या इकोनॉमिक इनक्वालिटी के इशू चल रहे थे या गवर्नेंस के इशू चल रहे थे, उस सारी चीज़ों को लेकर अगेंस्ट ये मूवमेंट जयप्रकाश नारायण ने लीड की थी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दीनदयाल उपाध्याय की आपको कुछ बुक्स दे रखी है, उनको आपने क्या करना है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4। चलिए इसको भी देख लेते हैं कि सही ऑर्डर इनका क्या है। सबसे पहले आता है राष्ट्र जीवन की समस्याएं और the problem of national life, कब पब्लिश होती है, 1960 में। एकात्मा मानववाद और इंटेग्रल ह्यूमनिज्म 1965, राष्ट्र जीवन की दिशा और the direction of national life 1971, political diary 1968 में पब्लिश होती है। ये सारा ऑर्डर याद रखना। चलिए अब सॉल्व करते हैं कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के क्वेश्चन को। कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के क्वेश्चन जो एनटीए पूछ रहा है इस बार डिफिकल्ट पूछ रहा है, तो हमने भी कुछ तरह के डिफिकल्ट और नए क्वेश्चन ऐड करने की कोशिश की है। सबसे पहले क्वेश्चन में आपको पूछा गया है जो सिडनी वर्बा और आल-, गैब्रियल आलमंड ने सिविक कल्चर का कंसेप्ट दिया है, उनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, स्टेटमेंट दे रखी है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, बी और सी जो है वो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। चलिए इसको भी हम जो है देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन में। सबसे पहले तो ये है कि आलमंड एंड वर्बा ने civic culture, political attitude and democracies in five nations book लिखी है, 1963 में पब्लिश होती है। फाइव नेशन की ये स्टडी करते हैं, दो ओल्ड डेमोक्रेसी यानी यूके और यूएस को कंपेयर करते हैं, दो यंग डेमोक्रेसी यानी इटली एंड जर्मनी को पढ़ते हैं, फिर एक डेवलपिंग नेशन मैक्सिको की स्टडी करते हैं। इसलिए स्टेटमेंट एक करेक्ट है।
आलमंड एंड वर्बा ने पॉलिटिकल कल्चर को जब वो डिफाइन किया था तो उससे चार तरह के पॉलिटिकल सिस्टम निकल कर आते हैं। वो कौन कौन से हैं? तीन नहीं है, स्टेटमेंट में क्या कहा था? तीन, चार हैं, चार जान लो आप। Anglo American political system, continental European political system, तीसरा नॉन वेस्टर्न पॉलिटिकल सिस्टम और चौथा है टोटलिटेरियन पॉलिटिकल सिस्टम। ये यूएसए और यूके को नोबल कल्चर मानते हैं, जर्मनी को नहीं, ये भी ध्यान रख लें, इसलिए ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट थी। अब सिविक कल्चर की इन्होंने बुक लिखी है, ये पूछ रखा था डी में, तो ये करेक्ट है, 1963 में पब्लिश हुई जैसे मैंने बताया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, दो स्टेटमेंट दे रखी है और उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर करना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। अब इसमें देखते हैं कि कैसे ये जो है राइट है और कौन सी स्टेटमेंट गलत थी। लुसियन पाई ने जो फोकस किया है पॉलिटिकल डेवलपमेंट के कंसेप्ट को, वो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ डेवलपिंग वर्ल्ड पर ही एक्सक्लूसिवली फोकस किया है, इसलिए वो स्टेटमेंट जो थी वो गलत हो जाती है। उन्होंने दोनों वर्ड को फोकस करने की कोशिश की है, डेवलप को भी और डेवलपिंग को भी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे लियोनार्ड बाइंडर का जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट का थीसिस है उसके कुछ पार्ट दे रखे हैं, इनमें से कौन सा पार्ट सही नहीं है ये बताना है आपने। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, ये पार्ट जो दे रखा है ये सही नहीं है। चलिए देखते हैं कैसे और क्या-क्या है इसमें। लियोनार्ड बाइंडर ने पॉलिटिकल डेवलपमेंट का थीसिस डेवलप किया, काफ़ी फेमस थीसिस है उनका, और अप्रिशिएशन भी मिलती है जो कमेटी ऑन कंपैरेटिव पॉलिटिक्स है, यूएसए की एक बॉडी है जो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स की स्टडीज़ में बहुत ज़्यादा बड़ी कंट्रीब्यूशन करती है, तो वहाँ से अप्रिशिएशन मिलती है। अब बाइंडर अपने थीसिस में क्या कहते हैं, वो कहते हैं पॉलिटिकल डेवलपमेंट अगर किसी कंट्री में होती है ना तो उसको कुछ चेंजेस से गुजरना होगा। वो कौन-कौन से चेंजेस है उसकी बात वो करते हैं। सबसे पहला आता है change of identity from religious to ethnic and from parochial to societal. इसको स्टेटमेंट में उल्टा कर रखा था। तो यानी जो लोग पहले अपने आप को सिर्फ धर्म के साथ ही देखते थे कि हम सिख हैं, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, ठीक है, जैसे, अ, इंडिया की नेशनलिस्ट मूवमेंट आने से पहले देखते थे, तो अगर वो इन सब चीज़ों से ऊपर उठकर एथनिक लेवल पर आ जाए, मतलब वो देखने लगे कि हम सबसे पहले इंडियन हैं, यानी ये पॉलिटिकल डेवलपमेंट उस कंट्री में होनी शुरू हो गई। दूसरा है change of legitimacy from transcendental to immanent resources. इसका मतलब यह है कि अब पहले जो डिवाइन लॉ की बात की जाती थी या डिवाइन राइट्स ऑफ किंग की बात की जाती थी कि राजा को जो है भगवान ने भेजा है यहाँ पर राज करने के लिए, शासन चलाने के लिए, तो ये सारी चीज़ें जो है इससे जब ऊपर उठ के सेकुलर लॉ को फॉलो करने लगते हैं लोग तो पॉलिटिकल डेवलपमेंट आने लगती है। फिर तीसरी चीज़ है एलीट से मास पार्टिसिपेशन बढ़ने लगती है, यानी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन पहले कोई एक घराना चला रहा था या कुछ ही वर्ग के लोग चला रहे थे, उनके पास पावर होती थी, अब मास के पास जाने लगी है, डेमोक्रेसी आने लगी है, वोटिंग राइट्स मिलने लगे हैं, ये सारी चीज़ें होने लगी है। फिर होता है change of distribution from status and privilege to achievement. जैसे कि आप किसी ऊंची जात में पैदा हो गए या अमीर घर में पैदा हो गए, तो ये सारी चीज़ें नहीं मानी जाएगी। ये आपका पहले स्टेटस बनता था। तो पॉलिटिकल डेवलपमेंट तब कहलाई जाएगी अगर कोई मेहनत करके कुछ अचीव करता है, तो हम तब मानेंगे कि उनकी प्रिविलेज सही है। और अगर जिस सोसाइटी में ये चीज़ लागू होती है, मेरिटोक्रेटिक सोसाइटी आती है, वहाँ पर हम कहेंगे पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रही है। पांचवें नंबर में कहा है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो काफ़ी हद तक पेनिट्रेट करने लगे डिफरेंट लेवल पर, डिफरेंट रीजन पे, सोशल स्ट्रक्चर पे, रूरल लेवल पर, सिटी के लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट के लेवल पर, यहाँ तक भी पेनिट्रेट करने लगे। मतलब सेंट्रलाइज्ड ब्यूरोक्रेसी जो है उसकी जो पहुँच है वो ज़्यादा दूर तक जाने लगे, तो भी पॉलिटिकल डेवलपमेंट आती है। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है ब्यूरोक्रेटिक अथॉरिटेरियनिज्म जो टर्म है वो किसने कॉइन की है। इसका राइट आंसर है गिलिमो ओडैनल। तो क्या कहते हैं डैनल, उसको भी समझ लेते हैं। ब्यूरोक्रेटिक अथॉरिटेरियनिज्म ये टर्म लेकर आते हैं 1973 अपनी बुक में। बुक का नाम क्या है? Modernisation and bureaucratic authoritarianism studies in South American politics. तो क्या कहते हैं, ये लैटिन अमेरिका में एक रिजीम आती है जो मिड ट्वेंटी सेंचुरी में, ये उसको डिफाइन करने के लिए ब्यूरोक्रेटिक अथॉरिटेरियनिज्म वर्ड यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? कहते हैं ये जो एक नई रिजीम पनप रही है इसमें क्या हो रहा है, ब्यूरोक्रेसी बहुत स्ट्रॉन्ग है इनकी और पॉलिटिकल एंगेजमेंट जो है इतनी खास नहीं है, वो रिप्रेस की जा रही है। वहाँ से ये ब्यूरोक्रेटिक अथॉरिटेरियनिज्म टर्म को कॉइन करते हैं लैटिन अमेरिका की वो न्यू रिजीम को समझाने के लिए। अब ये क्वेश्चन और आ गया, इसमें आपको क्या करना है, दो लिस्ट को मैच करना है, एक में कंसेप्ट है, एक में थिंक करे, पॉज करके सोचिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। चलिए इसको भी समझते हैं कि कौन सा कंसेप्ट किस थिंकर का है। डेवलपमेंट सिंड्रोम का कंसेप्ट लूसिन पाई ने दिया, पॉलिटिकल सिमुलेशन का कंसेप्ट कैनेथ बॉल्डिंग ने दिया, बिल्डिंग ऑफ डेमोक्रेसी का कंसेप्ट जे रोनाल्ड पेनॉक ने दिया, concept of ambivalence and mimicry किसने दिया, होमी भाभा ने दिया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा रखा है कि सुरोगेट कॉलोनियलिज्म की टर्म किसने कॉइन की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं बताऊंगा क्यों इंपॉर्टेंट बनता है। इसका राइट आंसर है स्कॉट एट्रन, क्योंकि ये कहीं ना कहीं करंट अफेयर के साथ रिलेटेड है, इसलिए ये क्वेश्चन बनाया गया है, आपके लिए डाला गया है। सुरोगेट कॉलोनियलिज्म की टर्म स्कॉट एट्रन ने की, वो एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट है। क्या अब की 1989 में वो एक ऐसे लिखते हैं जिसका नाम है surrogate colonisation of Palestine 1917 to 1939। ये उनके ऐसे का नाम है। अब पता चल गया क्यों करंट अफेयर के साथ एसोसिएटेड है, क्योंकि इसराइल पैलेस्टाइन कन्फ्लिक्ट चल रहा है, तो कुछ ऐसे कंपैरेटिव से क्वेश्चन अगर उठाते हैं तो चांसेस हो सकते हैं ऐसा क्वेश्चन आए। तो एट्रन क्यों करते हैं ऐसी कर्म? सुरोगेट कॉलोनियलिज्म होता क्या है? ये कहते हैं अगर कोई फॉरेन पावर किसी दूसरे देश में जहाँ पर लोग बस रहे हैं, इंडिजीनियस जो काफ़ी टाइम से बस रहे हैं, और वहाँ से कुछ और बाहर से लोगों को लेकर आए और वहाँ पर बसाना शुरू कर दे और उनको कंट्री बना कर दे दे, और वो ऐसी चीज़ को कहते हैं सुरोगेट कॉलोनियलिज्म। और कहते हैं ब्रिटिशर ने ऐसा किया भी है। बेलफोर डिक्लेरेशन हुई थी, आपने करंट अफेयर्स मेरे सुन लिए होंगे, जिसमें इसराइल पैलेस्टाइन की कन्फ्लिक्ट को मैंने डिटेल में बता रखा है।
तो अगर नहीं सुना तो उस वीडियो को भी जाकर देखिए, मिल जाएगी आपको, अभी रिसेंट वीडियो डाली है। तो उसमें जो बेलफोर डिक्लेरेशन होती है, ब्रिटिशर क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि अगर ज्यूइश हमारा साथ देंगे वर्ल्ड वार वन में तो हम उन्हें पैलेस्टाइन में एक होमलैंड बना कर देंगे जिसका नाम इसराइल होगा। वो कि ज्यूइश की जो ज्वाइनिस्ट मूवमेंट थी उससे वो कहते थे कि इसराइल जो है एक होमलैंड ज्यूइश का अपना होना चाहिए, तो वो कहते हैं वो हम वहाँ बना देंगे, और ये एक्चुअली वहाँ पर बना कर भी देते हैं बाद में, इसलिए ये कहलाता है सरोगेट कॉलोनियलिज्म। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है वो आपने बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, एरन लिचफाट की ये बुक नहीं है। ये बुक किसकी है? The process of government Arthur Bentley की है, 1908 में आती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में दो स्टेटमेंट दे रखी है और आपने बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सी नहीं है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी पहली स्टेटमेंट सही है लेकिन दूसरी गलत है। कैसे, इसको भी समझ लेते हैं। देखो डवर्जर कहते हैं कि चार तरह की तो पार्टी होती है, caucus, branch, cell and militia. ये चार तरह की हमें स्ट्रक्चर मिलती है पार्टी में, ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट इनकरेक्ट इसलिए थी क्योंकि उसमें लिखा था ककस स्ट्रक्चर जो है वो मास पार्टीज द्वारा अडॉप्ट की जाती है, लेकिन डवर्जर कहते हैं जो ककस स्ट्रक्चर होती है वो लीड पार्टीज के द्वारा की जाती है। अब इस स्ट्रक्चर में क्या होता है, मेंबरशिप बहुत ही कम होती है, सबको नहीं दी जाती, बड़े गिने चुने लोगों को दी जाती है, ध्यान से दी जाती है। वहीं एक होती है ब्रांच स्ट्रक्चर। ब्रांच स्ट्रक्चर कौन फॉलो करता है? मास पार्टीज करती है, ह्यूज मेंबरशिप होती है। जैसे आजकल बीजेपी इंडिया में कर रही है, वो ब्रांच स्ट्रक्चर का पार्ट है, मास पार्टी है, गिने चुने लोगों के पास मेंबरशिप नहीं है, ऐसी बात नहीं है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन में आपको कुछ बुक दे रखी है, ठीक है, और आपने बताना है इनमें से कौन सी बुक इनकरेक्टली मैच कर रखी है, इनकरेक्ट देखना है आपना। इसका राइट आंसर है option number B and E. तो बी और ई जो बुक्स है वो गलत दे रखी है, उसको देखते हैं कि राइट फिर क्या है। सबसे पहले तो समझिए जो पावर एलीट है वो किसने लिखी है, सी राइट मिल ने लिखी है, उन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज बुक नहीं लिखी है। और पॉलिटिकल पार्टीज जो बुक है वो रॉबर्ट मिशल ने लिखी है, उन्होंने पावर एलीट नहीं लिखी है। तो उल्टा पुल्टा कर दिया है बस आपको कंफ्यूज करने के लिए। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि इलिबरल डेमोक्रेसी की टर्म को कौन यूज करता है, किसके लिए करता है, मैं एक्सप्लेनेशन में बाद में बताऊंगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, फरीद जाकरिया जो है वो करते हैं ऐसी टर्म को यूज। कब करते हैं वो इलिबरल डेमोक्रेसी? वो यूज़ करते हैं 1997 में एक आर्टिकल लिखते हैं जहां पर लिखते हैं और the rise of illiberal democracy. कहां पर लिखते हैं ये आर्टिकल पब्लिश होता है? फॉरेन अफेयर्स मैगजीन में। क्या कहते हैं वो? कहते हैं एक नई रिजीम इमर्ज हो रही है दुनिया में, ठीक है, वो एक अलग ही तरीके की डेमोक्रेसी फॉलो करने लगे, उसे कहते हैं इलिबरल डेमोक्रेसी। इलिबरल क्या है? वहाँ पर मल्टी पार्टी इलेक्शंस भी हो गए, हर पार्टी यानी इलेक्शंस में पार्टिसिपेट भी करेंगे, वहाँ पर यूनिवर्सल पार्टिसिपेशन भी होगी, वोटिंग राइट्स भी मिलेंगे, लोग वोट डालने भी आएंगे, सरकारें भी चुनी जाएंगी, लेकिन वहाँ पर क्या नहीं हो रहा, वहाँ पर सिविल लिबर्टीज़ नहीं दी जा रही है, यानी लोगों के राइट्स जो है अच्छी तरह से नहीं प्रोटेक्टेड है, रूल ऑफ लॉ को वहाँ पर फॉलो नहीं किया जा रहा, यानी लॉ से ऊपर उठ जाते हैं जो पावर में आ जाते हैं और उसको मैनिपुलेट करते हैं अपने हिसाब से। तो ये इलिबरल डेमोक्रेसी वो मानते हैं। चलिए अब सॉल्व करते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस के क्वेश्चंस को।
सबसे पहला जो आपको क्वेश्चन दिया गया है उसमें आपने क्या करना है, इंटरनेशनल ट्रीटीज़ दी गई है उनको आपने क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। ये पी वाई क्यू है, आता रहता है क्वेश्चन। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। तो चलिए इसका राइट ऑर्डर भी हम जो है देख लेते हैं। सबसे पहले ऑर्डर में आता है ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया 1648 में आती है। ट्रीटी ऑफ यूट्रेच कब आती है, 1713 में। फिर आती है ट्रीटी ऑफ वर्साय 1919 में। फिर आता है चार्टर ऑफ यूनाइटेड नेशन 1945 में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपको कुछ स्टेटमेंट दे रखी है नॉन जीरो सम गेम को लेकर, कौन सा सिनेरियो बेस्ट है इसमें से। यानी ये जो स्टेटमेंट है इनको रीड कीजिए, वीडियो को आराम से पॉज कीजिए, समझिए, कोशिश कीजिए क्या राइट आंसर होना चाहिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, ए और सी जो है वो नॉन जीरो सम गेम के साथ एसोसिएटेड सिनेरियो है। चलिए इसको हम एक्सप्लेनेशन में समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आ गया नॉन जीरो सम गेम। ये क्या होता है, जब दोनों प्लेयर्स का यानी दोनों नेशन का बेनिफिट हो जाए बाय कोऑपरेटिंग, जब वो कोऑपरेट करते हैं, एक दूसरा का साथ देते हैं। जैसे सिनेरियो ए में दे रखा है, उसमें क्या दे रखा है कि अगर कोई नेशंस जो है कोई ट्रेड एग्रीमेंट में पार्टिसिपेट करेंगे तो इससे दोनों का फायदा होगा उस ट्रेड एग्रीमेंट में, क्योंकि ट्रेड एग्रीमेंट होगा, दोनों के कंट्री की वेल्थ इंक्रीज होगी, वेल्थ इंक्रीज होगी, इकोनॉमिक ग्रोथ आएगी, जॉब क्रिएशन होगा, तो दोनों का बेनिफिट होगा। ये सिनेरियो ए हो गया। सिनेरियो सी हो गया नॉन जीरो सम गेम में क्लाइमेट चेंज जैसे इशू पर अगर मिलकर सभी काम करते हैं तो सबका बेनिफिट होगा, क्योंकि क्लाइमेट चेंज सबको इक्वली इफेक्ट करेगा। ये एक ग्लोबल प्रॉब्लम है और इसका सोल्यूशन भी कलेक्टिवली होगा। चलिए अब जीरो सम गेम की बात कर लेते हैं। जीरो सम गेम में क्या होता है कि एक का अगर बेनिफिट होगा तो दूसरे का उसमें लॉस होने वाला है। जैसे कोई टेनिस या चेस का खेल हो गया, कोई एक ही जीतेगा, दोनों नहीं जीत सकते। तो सिनेरियो बी उसी चीज़ को दर्शा रहा था। जैसे कि नेचुरल रिसोर्सेस होते हैं, अगर कोई कंट्री ज़्यादा यूज़ करने लगेगी, एक्वायर करने लगेगी, तो क्योंकि वो लिमिटेड होते हैं तो दूसरी कंट्री को क्या होगा, लॉस होगा, उसको वो नेचुरल रिसोर्सेज का एक्सेस जो है वो कम मिलेगा या उसको कम यूज़ कर पाएगी। ये सिनेरियो बी में लिखा। सिनेरियो डी में क्या लिखा था? सिनेरियो डी में भी लिखा है कि जो मिलिट्री अलायंस होते हैं वो भी जीरो सम गेम का पार्ट होते हैं। मिलिट्री अलायंस किए जाते हैं क्योंकि कॉमन सिक्योरिटी थ्रेट है कि हमें इससे खतरा है, कोई कॉमन हमारा थ्रेट है। इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा कि वो कभी ना कभी तो वार में इन्वॉल्व होंगे, कभी ना कभी किसी कन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व होंगे। तो वो अगर कॉमन थ्रेट को डिफीट भी करते हैं तो किसी का तो लॉस हो रहा है, वो कॉमन थ्रेट का लॉस हो सकता है या खुद का लॉस हो सकता है, दोनों में से कोई एक जीतने वाला है। तो मिलिट्री अलायंसेस भी जीरो सम गेम का पार्ट बनते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछ रखा है कि जो डेटरेंस थ्योरी की अजम्पशन से ये नीचे स्टेटमेंट दी गई है, कौन सी सबसे ज़्यादा अजम्पशन जो है डेटरेंस थ्योरी के साथ मैच करती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, कि वार को लेकर अल्टरनेटिव अवेलेबल होते हैं और स्टेट के कन्फ्लिक्ट प्रिवेंट किए जा सकते हैं। कैसे, हम इसको समझते हैं। डेटरेंस थ्योरी कहते हैं अगर स्टेट को ये पता चल जाए या इस चीज़ को समझ ले कि वार में इन्वॉल्व होने से उसका नुकसान ज़्यादा हो रहा है और फ़ायदा कम हो रहा है, तो वो डेटर कर जाएगा, वो वार में इन्वॉल्व नहीं होगा। तो उसको समझ आ जाएगा कि वार को रोकने के लिए या वार में इन्वॉल्व होने की ज़रूरत नहीं, कुछ अल्टरनेटिव मीन्स भी होते हैं, जैसे डिप्लोमेसी होती है, नेगोशिएशन होती है, इकोनॉमिक सैंक्शन होती है। सो ये अल्टरनेटिव अवेलेबल होते हैं वार के, इसीलिए तो डेटरेंस थ्योरी वर्क करती है। अगर ये ना होते तो डेटरेंस थ्योरी कैसे वर्क करती? ऑप्शन ए इनकरेक्ट क्यों है? क्योंकि डेटरेंस थ्योरी अज्यूम करती है डिसीजन मेकर जो होते हैं वो रैशनल होते हैं, वो लॉजिकल डिसीजन ले लेते हैं। ऐसे नहीं है कि वार में कूद जाते हैं, वो पूरा कैलकुलेट करते हैं कि हमें बेनिफिट होगा या नहीं होगा। तो वहाँ पर इरेशनल लिखा हुआ था, रैशनल होते हैं। ऑप्शन बी इनकरेक्ट है क्योंकि डेटरेंस थ्योरी कहती है कि जो वार में इन्वॉल्व होंगे तो वार के चांसेस हो सकते हैं बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, डिस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा हो जाए, तो हाई चांसेस होते हैं। लेकिन स्टेटमेंट में दे रखा था लो होते हैं, इसलिए करेक्ट होते हैं। राइट है कि हाई हो जा होने के चांसेस है। ऑप्शन डी इनकरेक्ट इसलिए क्योंकि डेटरेंस थ्योरी कभी भी गारंटी नहीं देती कि वार जो है रोक लिया जा सकता है या वार को डेटर अगर किया जाएगा वो हमेशा ही सक्सेसफुल होगा। अगर आप इनसिक्योर स्टेट के अगेंस्ट डेटर कर रहे हो, वो बैकफायर भी कर सकती है चीज़ आपके लिए, वो आपके अगेंस्ट में भी जा सकती है। हो सकता है वो इनसिक्योर स्टेट जो आपसे डर रही है, जहाँ उसको डर है कि आप अटैक कर देंगे, वो पहले अटैक कर दे, तो, तो वार को डेटर करने के अटैम्प्ट हमेशा सक्सेसफुल नहीं होते। डेटरेंस थ्योरी गारंटी नहीं करती, लेकिन स्टेटमेंट में लिखा था गारंटी करती है, तो इसलिए ये गलत है। अब क्वेश्चन फोर को हम देखते हैं कि इसमें क्या क्या रखा है। सॉफ्ट पावर ऑफ स्टेट के कुछ एलिमेंट्स दे रखे हैं, कौन-कौन से होते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। कैसे, इसको देख लेते हैं एक बार। कल्चर जो है वो भी एक एलिमेंट होता है सॉफ्ट पावर का, लैंग्वेज भी जो है वो भी एक सॉफ्ट पावर का एलिमेंट होता है। और देख लेते हैं कौन से होते हैं, फॉरेन एड भी होता है, डायस्पोरा भी होता है। वेपन नहीं होते हैं, वो हार्ड पावर का जो है एक एलिमेंट होता है, सॉफ्ट पावर का नहीं होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में दो स्टेटमेंट दे रखी है और आपने बताना है इनमें से कौन-कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, यानी स्टेटमेंट वन जो है वो फॉल्स दे रखी है, लेकिन स्टेटमेंट टू ट्रू है। कैसे, इसको जानते हैं। सबसे पहले तो समझिए स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट है क्योंकि वॉल्स की थ्योरी जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की है वो बिल्कुल भी नहीं कहती कि सुपर पावर को डोमिनेट करना चाहिए। वो रैदर ये कहती है कि बैलेंस ऑफ पावर रहना चाहिए, यानी दो सुपर पावर हो गए या कोई और हो गए रीजन्स, उनमें एक पावर का बैलेंस रहना चाहिए। जितना बैलेंस ऑफ पावर रहेगा उतना ज़्यादा स्टेबिलिटी और पीस इंटरनेशनल रिलेशन में या इंटरनेशनल एरिना में रहेगा। स्टेटमेंट टू इसलिए करेक्ट है क्योंकि अलेक्जेंडर वॉल बिलीव करते हैं कि इंटरडिपेंडेंस ऑफ कंट्रीज की बढ़ रही है। अगर वो बढ़ रही है तो इसका मतलब है कुछ चेंजेस आएंगे इंटरडिपेंडेंस होने की वजह से। कैसे चेंजेस आएंगे? वो कहते हैं जैसे कि हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनल रिलेशन में ना कुछ ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। किस तरह की ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है कि अब ट्रेडिशनल पावर पॉलिटिक्स करना ना इतना आसान नहीं रहा है। ट्रेडिशनल पावर पॉलिटिक्स मतलब था फोर्स यूज़ कर ली, कुछ कर लिया। कहते हैं अब ना इंटरडिपेंडेंस इतनी बढ़ गई, अगर वार में, कन्फ्लिक्ट में या कुछ ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व होंगे तो अपना ही नुकसान करवा बैठेंगे। तो इसलिए वो कहते हैं अब चांसेस है कि बैलेंस ऑफ पावर जितना बना रहेगा उतना ही उनके लिए बेनिफिट होगा, इसलिए कोई भी डोमिनेंस करके या वार में इन्वॉल्व होगा तो उसका नुकसान हो जाएगा।
चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको दो स्टेटमेंट दे रखी है रॉबर्ट कॉक्स को लेकर और आपने बताना है उसके अकॉर्डिंगली क्या करेक्ट आंसर है। इसका राइट आंसर है थर्ड, यानी ए सही है लेकिन आर गलत है। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। रॉबर्ट कॉक्स कौन है? क्रिटिकल थ्योरिस्ट के एक प्रोमिनेंट स्कॉलर है। तो ये क्या करते हैं, ये कहते हैं दो तरह की थ्योरी पाई जाती है आईआर में, एक होती है प्रॉब्लम सॉल्विंग थ्योरी और एक होती है critical theory. Problem solving theory वो होती है जो इंटरनेशनल रिलेशन में कोई इमीडिएट प्रॉब्लम आई ना, उस प्रॉब्लम को देखेगी, एनालाइज करेगी, उसके सोल्यूशन प्रोवाइड कराएगी, एक पॉजिटिव अप्रोच से लेकर चलती है। लेकिन दूसरी तरह की भी एक थ्योरी होती है, उसे कहते हैं क्रिटिकल थ्योरीज होती है। ये क्या करती है, ये जितनी आईआर में अभी करंटली चीज़ें चल रही है या जो भी पावर स्ट्रक्चर इंटरनेशनल रिलेशन में अभी एग्जिस्ट कर रहा है, उसको चैलेंज करती है, उसको क्वेश्चन करती है और, और जो ट्रेडिशनल थ्योरीज होती है उनको क्रिटिसाइज़ करती है। ये इसलिए इनको क्रिटिकल थ्योरीज कहा जाता है। ये स्टेटस क्वो में बिलीव नहीं करती है, जो एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर चल रही है उसमें कोई ना कोई खामियां या आलोचना ढूंढने की कोशिश करती है कि कहाँ पर गड़बड़ी हो रही है। सो प्रॉब्लम थ्योरी जो है वो बिल्कुल नहीं चैलेंज करती करंटली पावर स्ट्रक्चर को, लेकिन क्रिटिकल थ्योरी जो है वो चैलेंज करती है जो करंटली पावर इक्वेशंस चल रही होती है ग्लोबल पॉलिटिक्स में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म की थ्योरी को लेकर और उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर देना है। इसका राइट आंसर है option number third, A B C जो है वो सही है लेकिन डी जो है वो सही नहीं है। चलिए इसको भी हम एक करके समझ लेते हैं। स्टेटमेंट एक करेक्ट है, निकोलस नॉफ एक अमेरिकन एकेडमिशियन थे, उन्होंने क्या किया, सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म को वर्ड को कॉइन किया। किसमें किया, उनकी 1989 में एक बुक पब्लिश होती है जिसका नाम है the world of our making, उसमें उन्होंने किया। स्टेटमेंट बी भी करेक्ट है, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट जो थे, थे वो एंथनी गिडन जैसे स्कॉलर से इंस्पायर थे। उनकी कौन सी थ्योरी से इंस्पायर थे, स्ट्रक्चरेशन की थ्योरी से इंस्पायर थे। वो थ्योरी क्या कहती है, वो ये कहती है कि सोशल स्ट्रक्चर और ह्यूमन एजेंसी जो होती है वो म्यूचुअली कॉन्स्टिट्यूटिव होती है। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सिंपली ये है, सोशल स्ट्रक्चर की अगर एग्जांपल लो, जैसे कि आपने देखा होगा जेंडर वेज गैप होता है। जेंडर वेज गैप क्या होता है, कुछ वर्क प्लेस में वुमेन को कम वेज मिलती है मेल के मुकाबले में। अब ये होगी एक सोशल स्ट्रक्चर, और ह्यूमन एजेंसी क्या होगी, वो एनजीओ होगी जो वुमेन को इस हक दिलाने के लिए काम कर रही है। तो ये कहते हैं दोनों ही म्यूचुअली कॉन्स्टिट्यूट होती है, साथ साथ मिलकर काम करती है। अगर ऐसी कोई सोशल स्ट्रक्चर एग्जिस्ट करेगी तो ह्यूमन एजेंसी भी बॉर्न जन्म ले लेगी, तो दोनों का साथ मिलके काम करेगी। तो सोशल स्ट्रक्चर जो होगी ह्यूमन एजेंसी वो चेंज करने की कोशिश करेगी। यहीं से कंस्ट्रक्टिविस्ट ये कंसेप्ट को उठाते हैं और कहते हैं, उन्हें ये चीज़ समझ आती है कि सोशल स्ट्रक्चर फिक्स नहीं होती है, वो बदलती रहती है, रिक्रिएट होती रहती है। यहाँ से वो अपनी थ्योरीज लेकर आते हैं। थोड़ा सा और इसको समझते हैं। सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट ये भी स्टैंड लेते हैं कि रियलिस्ट जो नियो रियलिस्ट की थ्योरीज है वो गलत है। किस तरह से गलत है कि हमेशा मटेरियल फैक्टर जैसे मिलिट्री पावर हो गया या इकोनॉमिक रिसोर्सेज हो गया, यही इंटरनेशनल रिलेशन में प्राइमरी ड्राइवर्स नहीं है। इसकी वजह से इंटरनेशनल रिलेशन में सारी चीज़ें नहीं हो रही है, कुछ और भी चीज़ें होती है भाई, नॉर्म्स होते हैं, आइडियाज़ होते हैं, आइडेंटिटीज़ होते हैं, ये सारे फैक्टर रोल प्ले करते हैं एक इंटरनेशनल सिस्टम में कि स्टेट कौन से एक्शन लेने वाला है। तो ये फैक्टर्स को भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। स्टेटमेंट डी जो है इनकरेक्ट है, क्योंकि अलेक्जेंडर when जो है वो नहीं बिलीव करते थे इस चीज़ में जो नियो रियलिस्ट आर्ग्यूमेंट देते हैं कि अनार्की जो है वो सेल्फ हेल्प की लीड की कंडीशन में जाती है। अनार्की मतलब कोई भी लॉ इंटरनेशनल रिलेशन में काम नहीं करता है, वहाँ अनार्की की सिचुएशन है, सब स्टेट जो है, सब जो गवर्नमेंट है अपनी मनमर्जियाँ करेगी, तो सेल्फ हेल्प की कंडीशन में आ जाती है। सेल्फ हेल्प का मतलब होता है कि अपनी मदद खुद कर लो, आपको कोई बचाने नहीं यहाँ आने वाला है, क्योंकि आपके ऊपर कोई अथॉरिटी नहीं होगी, कोई वर्ल्ड गवर्नमेंट नहीं है जो आपकी हेल्प कर सके। तो अलेक्जेंडर वैन इस चीज़ पे नहीं मानते क्योंकि वो अनार्की में नहीं मानते। वो कहते हैं अनार्की जो है कंस्ट्रक्टेड है, फिक्स्ड नहीं है, गिवन नहीं है, कंस्ट्रक्टेड है। नॉर्म्स एंड आइडियाज़ में अनार्की भी बदलती रहेगी, तो उसको भी कंट्री जो है अपनी परसेप्शन के हिसाब से देख रही है अनार्की को, इसलिए वो चेंज भी हो सकती है। वो आइडियाज़ और नॉर्म्स पे है, फिक्स्ड नहीं है, वैसे के वैसे नहीं रहने वाली है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। आपको कुछ स्टेटमेंट दे रखी है, किसकी स्टेटमेंट दे रखी है? हाइपर ग्लोबलिस्ट ग्लोबलाइजेशन को कैसे देखते हैं वो पूछ रखा है। वीडियो को पॉज कर लीजिए, आराम से पढ़िए, बड़ी बड़ी स्टेटमेंट है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। कैसे, इसको हम अब देखते हैं। हाइपर ग्लोबलिस्ट ग्लोबलाइजेशन के पर्सपेक्टिव को क्या कहते हैं? हम एक न्यू ईरा में एंटर हो रहे हैं जहां पर ट्रेडिशनल नेशन स्टेट का जो आइडिया है वो इतना इफेक्टिवली काम नहीं कर रहा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ग्लोबलाइज्ड इकॉनमी हो गई है, कम्प्लेक्सिटीज़ बढ़ गई है और वहाँ पर उनके हमें फेलियर नज़र आ रहे हैं। फेलियर क्या नज़र आ रहे हैं? टेरिटरी अब काम ही नहीं कर रही जैसे पहले करती होती थी। अब तो घर बैठे बैठे ही इंटरनेट की कनेक्टिविटी से कौन कहाँ पर कनेक्ट हो रहा है, क्या कर रहा है, ये एक्टिविटी गवर्नमेंट भी जो है कंट्रोल नहीं कर पा रही है। इसी तरह ग्लोबल इकॉनमी जो है वो भी गवर्नमेंट के कंट्रोल से चलेगी। एक जो कंपनी है टैक्स अवेड करने के लिए किसी दूसरी कंट्री में शेल कंपनीज खोल लेती है, ऐसे जो है चीज़ें करती है। ये कंट्रोल जो पहले टैक्स पर होता था वो भी छूटता जा रहा है। तो ये कहते हैं हाइपर ग्लोबलिस्ट की ग्लोबलाइजेशन ने ये सारे चेंज लेकर आए हैं। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे जस्ट एट बेलम और जस्ट इन बेलो को लेकर स्टेटमेंट पूछी गई है और बताना है कौन सी इनमें से करेक्टली है इसको लेकर। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। कैसे, इसको भी हम समझ लेते हैं कि इसके मतलब क्या होता है। देखो, वार में ना दो टर्म यूज़ की जाती है, एक होता है जस्ट एट बेलम और एक होता है jus in bello. Jus ad bellum क्या है? उसका मतलब होता है कि right to go to war. कोई कंट्री वार में इन्वॉल्व होती है तो सही कंडीशन कौन सी मानी जाएगी? सेल्फ डिफेंस को लेकर, कलेक्टिव सिक्योरिटी को लेकर, ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन की वजह से अगर वार में इन्वॉल्व हो रही है तो जायज़ है, राइट है। और एक होता है जस्ट इन बेलो टर्म, इसका मतलब होता है वार को रेगुलेट करने के कुछ लॉ होते हैं, कुछ नियम होते हैं, कायदे कानून होते हैं, उनको फॉलो करना चाहिए। जैसे कि सिविलियंस को आपने नहीं मारना है, जिसके पास हथियार नहीं है, नॉन कैम्बर्स है, उनको आपने नहीं मारना है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपने किसी सैनिक को बंदी बना लिया है, प्रिजनर ऑफ वार है, उसका ट्रीटमेंट अच्छे से करना है।
और इसके साथ कल्चरल प्रॉपर्टी को नुकसान नहीं करना, किसी की कोई हेरिटेज प्रॉपर्टी है, बहुत वैल्यू है कंट्री के लिए, तो उस पर अटैक नहीं करना, उस पर बम नहीं गिराने। तो ये होते हैं जस इन बैलो जो रूल सिखाता है वार को कैसे लड़ना है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। इसमें दो लिस्ट दी गई है और आपने इनको मैच करना है, उसके अकॉर्डिंगली करेक्ट आंसर बताना है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। इसको भी हम देख लेते हैं कि इसके कैसे कैसे क्या क्या मैचिंग है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी क्या है? यूएन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है, किसी की स्पेशलाइज्ड एजेंसी नहीं है। अफ्रीकन यूनियन क्या है? एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल क्या है? एक सब रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है। ये सब रीजनल क्यों बन गई? ये सब रीजनल इसलिए बन गई क्योंकि जो अरब के अंदर भी एक रीजन है जिसे गल्फ रीजन कहते हैं, तो ये उन कंट्रीज की एक क्या है, ऑर्गेनाइजेशन है, इसलिए ये सब रीजनल ऑर्गेनाइजेशन कहलाती है। चलिए अब सॉल्व करते हैं इंडियाज फॉरेन पॉलिसी के क्वेश्चंस को। इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रखा है वो है गुजराल डॉक्ट्रिन को लेकर। कुछ स्टेटमेंट दी गई है और आपने बताना है कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है इनमें से। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। चलिए इसको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। गुजराल डॉक्ट्रिन जो है पांच प्रिंसिपल की मोस्टली बात करता है फॉरेन पॉलिसी में कि इमीडिएट जो नेबर है उनके साथ हमारा कैसा रिलेशन होना चाहिए, नॉन इंटरफेरेंस का, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का, इस सारी चीज़ों की बात करता है। लेकिन स्टेटमेंट बी में एक कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट दे रखी है कि साउथ एशियन कंट्री अपनी टेरिटरी को अलाउ करेगी ताकि दूसरी जो साउथ एशियन कंट्री है वो यूज़ कर सके अपने बेनिफिट के लिए। कोई भी किसी की टेरिटरी को यूज़ नहीं करेगा, सब अपनी अपनी टेरिटरी में रहेंगे और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, टेरिटरी की रिस्पेक्ट करेंगे। ये गुजराल डॉक्ट्रिन कहता है, उल्टा लिखा हुआ था। और बाकी की जो ऑप्शन है वो गुजराल डॉक्ट्रिन के साथ मैच करती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपको एक कोट दे रखा है और आपने बताना है ये कोट इनमें से किसका है। इसका राइट आंसर है option number one, doctor S Jaishankar का ये कोट है। चलिए इसको भी थोड़ा सा हम एक्सप्लेनेशन में समझते हैं। डॉक्टर एस जयशंकर ये रायसीना डायलॉग होता है न्यू दिल्ली में ट्वेंटी ट्वेंटी में, जहाँ पर ये कोट को यूज़ करते हैं। और वासुदेव कुटुंबकम जो एक वर्ड है, संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब होता है वर्ल्ड इज़ वन फैमिली, ये कोई ऐसी टर्म नहीं है या ऐसा वर्ड नहीं है कि सिर्फ जयशंकर यूज़ कर रहे हैं। इंडिया के मोस्टली लीडर जो है इसको यूज़ करते आ रहे हैं। ये चीज़ दर्शाती है लोगों की कनेक्टेडनेस है, ग्लोबल कोऑपरेशन की बात करता है। और जी ट्वेंटी का इस बार थीम भी जो था वो भी इसी वर्ड को लेकर था, वासुदेव कुटुंबकम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको आई टू यू टू के कुछ स्टेटमेंट दे रखी है ग्रुप के, और आपने बताना इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, ए और बी करेक्ट, लेकिन बाकी की जो स्टेटमेंट है वो सही नहीं है। चलिए इसको भी थोड़ा सा हम एक्सप्लेनेशन में समझ लेते हैं। स्टेटमेंट ए करेक्ट है क्योंकि आई टू यू टू जो ग्रुप है उसमें कौन कौन इन्वॉल्व है, India, Israel, United Arab Emirates and US. Statement B भी करेक्ट है क्योंकि I two U two group जो है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में स्टैब्लिश हुआ था इकोनॉमिक कोऑपरेशन के लिए, कहाँ पर, इंडो पैसिफिक रीजन में। स्टेटमेंट सी इनकरेक्ट है क्योंकि आई टू यू टू का कोई ऑफिशियल मीनिंग है ही नहीं। ये तो सिंपली क्या है, जो कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही है, जो, जो मेंबर है उनके नाम से ये निकला हुआ है। दो आई का मतलब होता है इंडिया इसराइल और दो यू का मतलब हो गया यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और यूएस। स्टेटमेंट डी इनकरेक्ट है क्योंकि I two U two group जो है वो सिक्योरिटी पर फोकस नहीं करता। प्राइमरी फोकस उसका क्या है? इकोनॉमिक कोऑपरेशन है। हालांकि सिक्योरिटी जो है एक फोकस है, लेकिन प्राइमरी फोकस नहीं है। स्टेटमेंट ई इनकरेक्ट है। क्यों इनकरेक्ट है? क्योंकि किसी तरह का कोई भी क्रिटिसिज्म I T U two के अगेंस्ट नहीं है कि ये ट्रांसपेरेंट नहीं है, इंक्लूसिव नहीं है, इसलिए वो स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में भी आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है किसके पीरियड की, जवाहरलाल नेहरू टाइम पीरियड की जो फॉरेन पॉलिसी है उसको लेकर, और उसके अकॉर्डिंगली आपने राइट आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। अब एक एक करके हम सभी स्टेटमेंट्स को देखते हैं। स्टेटमेंट ए जो है ट्रू है, क्योंकि नेहरू की जो नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी थी वो काफ़ी कंसिस्टेंट थी, नॉन अलाइनमेंट को फॉलो कर रही थी, मेजर पावर ब्लॉक के साथ जो है एक डिस्टेंस बनाए रखे हुए थे। स्टेटमेंट बी क्या है? एक फॉल्स है। स्टेटमेंट बी फॉल्स क्यों है? क्योंकि नेहरू के टाइम में इंडिया यूएसए के रिलेशन जो थे वो क्लोज नहीं थे मिलिट्री और स्ट्रेटेजिक डोमेन की अगर बात करें। क्यों नहीं थे? क्योंकि नेहरू खुद ही एक डिस्टेंस बनाए रखे हुए थे यूएस के साथ, वो वेस्टर्न कॉलोनियलिज्म की तरह देखते थे यूएसए को। स्टेटमेंट सी भी फॉल्स है, क्योंकि कश्मीर का इशू का जो है नेहरू की फॉरेन पॉलिसी पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था और बहुत डिफिकल्ट हो गया था यूएसए और सोवियत यूनियन के साथ सही रिलेशन बनाए रखना, क्योंकि उसमें बीच बीच में कश्मीर इशूज आता जा रहा था। स्टेटमेंट डी जो है ट्रू है, क्योंकि नेहरू की फॉरेन पॉलिसी जो है इन्फ्लुएंस हुई थी किसके प्रिंसिपल से? एंटी कॉलोनियलिज्म और डी कॉलोनाइजेशन के सपोर्ट को लेकर एशिया और अफ्रीका के लिए। वो वैसे भी सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात करते थे और नॉन अलाइनमेंट में एक लीडिंग रोल भी प्ले करते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में भी आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है राजीव गांधी के टाइम की फॉरेन पॉलिसी को लेकर, और आपने बताना है कौन कौन सी करेक्ट है। इसका राइट आंसर है option number four, A B T correct है, सी नहीं है। इसको भी हम थोड़ा थोड़ा करके समझ लेते हैं। स्टेटमेंट ए ट्रू क्यों है? राजीव गांधी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं श्रीलंकन सिविल वार में एज ए मीडिएटर। क्या करते हैं वो? इंडिया पीस कीपिंग फोर्स 1987 में वहाँ पर सेंड करते हैं। स्टेटमेंट बी भी करेक्ट है। क्यों करेक्ट है? क्योंकि राजीव गांधी एक क्रूशियल रोल प्ले करते हैं सार्क समिट ऑर्गेनाइज कराने में 1985 में। स्टेटमेंट सी फॉल्स है। राजीव गांधी ने सोवियत यूनियन को क्रिटिसाइज नहीं किया था जब उन्होंने अफगानिस्तान में हमला किया, रादर जब करंट गवर्नमेंट थी राजीव गांधी की तो वो सोवियत यूनियन के क्लोज थी और उनने लॉजिस्टिक और इकोनॉमिक सपोर्ट भी प्रोवाइड कराई थी इन्वेजन करने के टाइम पर। स्टेटमेंट डी भी ट्रू है। राजीव गांधी के टेनर में इंडिया के चाइना के साथ रिलेशन खराब हो गए थे क्योंकि समदोक चू स्टैंड ऑफ चला था 1986 में। ये जो स्टैंड ऑफ चला था ये बॉर्डर डिस्प्यूट था इंडिया चाइना का और काफ़ी मंथ तक, काफ़ी महीनों तक चला था। उसमें बहुत सारा नुकसान, कैजुअलिटीज़ भी होती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में दो स्टेटमेंट दे रखी है और उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। एक ए स्टेटमेंट ठीक है और फॉल्स है। कैसे, चलिए इसको हम देखते हैं। जो कच्चा थीवू आइलैंड है एक, जो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है, तो इसकी आइलैंड को लेकर ना कि ये किसका है, इसकी एक लॉन्ग हिस्ट्री रही है। ये श्रीलंका और इंडिया में एक टेंशन का कारण बनता है। अजर्शन में क्या रखा था कि जो कच्चा थी वो आइलैंड है वो इंडिया और श्रीलंका के बीच में क्या टेंशन का कारण बनता है, ये सही है, ये स्टेटमेंट सही है, टेंशन का कारण बना रहता है। अब देखते हैं रीज़न में क्यों गलत था, क्योंकि 1974 और 1976 में जो इंडिया और श्रीलंका में एग्रीमेंट होते हैं उसमें इंडिया क्या करता है, कच्चा थीवू का जो आइलैंड है वो श्रीलंका को दे देता है, उसकी सॉवरेनिटी को रिकॉग्नाइज कर लेता है। लेकिन रीज़न में उल्टा दे रखा है, रीज़न में दे रखा है कि श्रीलंका ने इंडिया को वो आइलैंड दे दिया, ऐसा नहीं था, इसलिए वो गलत है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको पूछ रखा है जो फोर्टलेजा का डिक्लेरेशन होता है उसमें क्या होता है, किसके साथ रिलेटेड है। ये रिलेटेड है न्यू डेवलपमेंट बैंक के साथ। तो क्या है ये डिक्लेरेशन? ये डिक्लेरेशन होती है ब्रिक्स समिट में। कौन सा समिट होता है? जो ब्राज़ील फोर्टलेजा में होता है 2014 में। ये सिक्स्थ ब्रिक्स समिट है। इसमें क्या निकल कर आता है? न्यू डेवलपमेंट बैंक निकल कर आता है। और न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी, जिसे ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक से भी नाम जाना जाता है, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना या साउथ अफ्रीका ने मिलकर बनाया है, जो कि ब्रिक्स की कंट्री है। तो इस बैंक का काम क्या होगा? इंफ्रास्ट्रक्चर या सस्टेनेबल डेवलपमेंट के रिलेटेड जो भी प्रोजेक्ट है उसको डेवलपिंग कंट्री में, खासकर ब्रिक्स वाली कंट्री में, उसको सपोर्ट करेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको दो लिस्ट दे रखी है, इनको आपने मैच करना है। एक में नाम के सुमित है और नाम के सुमित के साथ क्या क्या निकल कर आया, आउटकम क्या है या कैसे एसोसिएट है वो बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। चलिए इसको भी हम समझने की कोशिश करते हैं। एशिया अफ्रीका कॉन्फ्रेंस होती है, जिसे बांदुंग कॉन्फ्रेंस के नाम से भी जाना जाता है, इंडोनेशिया में होती है 1955 में। यहाँ पर नैम के लिए एक ग्राउंड वर्क होता है, इसके बाद नाम जो है अच्छे से इस्टेब्लिश होता है। यहाँ पर टेन प्रिंसिपल ऑफ बांदुंग कॉन्फ्रेंस निकल कर आते हैं और बहुत ही वो कोर प्रिंसिपल बनते हैं नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के। फिर बेलग्रेड कॉन्फ्रेंस होती है, नैम की फर्स्ट कॉन्फ्रेंस होती है, यूगोस्लाविया में होती है, 1961 में होती है। और भी बात करते हैं, फिर अल्जेर समिट होता है। अल्जेर समिट कहाँ पर होता है? अल्जेरिया में होता है, 1973 में होती है। यहाँ पर डिमांड रखी जाती है न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर की। ये डिमांड ये कहती है कि डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्री में डिस्पैरिटीज़ यानी इकोनॉमिक गैप बहुत बढ़ते जा रहे हैं, इक्विटेबल ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम को हमें लेकर आने की ज़रूरत है। इसलिए जो इकोनॉमिक ऑर्डर चल रहा है, जो इंस्टीट्यूशन चल रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पर, उनके स्ट्रक्चर को चेंज करने की हमें ज़रूरत है। हवाना कॉन्फ्रेंस होती है क्यूबा में 1979 में। यहाँ Cuban president Fidel Castro USSR को एक नेचुरल फ्रेंड बताते हैं नैम का। क्यों बताते हैं? क्योंकि वो कहते हैं कि दोनों ही नैम और यूएसएसआर इंपीरियलिज्म और कॉलोनियलिज्म के ऑपोजिशन में खड़े हैं। लेकिन इंडिया प्रोटेस्ट करता है इस चीज़ को लेकर। क्या प्रोटेस्ट करता है? 1979 में तब जनता पार्टी की गवर्नमेंट थी और वो कौन सी पॉलिसी फॉलो कर रही थी? वो कर रही थी जेन्युइन नॉन अलाइनमेंट। तो वो किसी तरह से भी किसी कंट्री के साथ अलाइन नहीं कर सकते और फिर कोई दूसरी कंट्री यूएसएसआर की तारीफ करता रहे जो है उस टाइम पर सुपर पावर थी, वो ये भी नहीं चाहते थे। तो प्राइम मिनिस्टर चौधरी चरण सिंह ने तो ये कॉन्फ्रेंस अटेंड नहीं की थी, उनकी जगह पर फॉरेन मिनिस्टर तब थे श्याम नंदन मिश्रा, उनको भेजा गया था इस समिट को अटेंड करने के लिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
इसमें आपको कुछ स्टेटमेंट दे रखी है क्वाड को लेकर और आपने बताना है इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। कैसे, चलिए इसको भी हम समझ लेते हैं। स्टेटमेंट वन है क्वाड क्या है? अलायंस है चार कंट्रियों का, इंडिया, यूएसए, जापान और ब्रिटेन। नहीं, ब्रिटेन लिख रखा था इसलिए ये स्टेटमेंट करेक्ट है। ऑस्ट्रेलिया है चौथी कंट्री। स्टेटमेंट टू है जब कंसेप्ट ऑफ क्वाड सबसे पहले किसने प्रपोज किया था? Japanese prime minister Shinzo Abe ने किया था, इसलिए ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाती है। कब किया था? 2007 में किया था, ये भी याद रखना। अगली स्टेटमेंट देखते हैं। स्टेटमेंट थ्री में क्या कहा है? इंडो पैसिफिक ये टर्म किसने कॉइन की है? कार्ल होशोफर ने की है। ये जर्मन ज्योग्राफर थे, एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट थे। इन्होंने इंडो पैसिफिक टर्म कॉइन की नाइनटीन थर्टीज़ में। किसके लिए की है? इंडियन ओशियन और वेस्टर्न पैसिफिक ओशियन में रीजन में जो पड़ने वाला रीजन है उसको उन्होंने इंडो पैसिफिक कहा। और स्टेटमेंट फोर ने कहा यूएसए ने अब एशिया पैसिफिक टर्म जो पहले उस रीजन के लिए यूज़ करता था वो भी अब इंडो पैसिफिक टर्म यूज़ करने लगा है, क्योंकि इंडिया की इंपॉर्टेंस बढ़ती जा रही है उस रीजन में और उन्होंने भी उस टर्म को अडॉप्ट कर लिया है। तो ये स्टेटमेंट में ये कहा था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे ये कहा रखा है कि इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं करता वो आपने बताना है। इसका राइट आंसर है निमराना डायलॉग जो है इंडिया यूएसए में नहीं होता, ये मैच नहीं करता। तो ये क्या है डायलॉग? ये निमराना डायलॉग क्या है? ये एक एनुअल कॉन्फ्रेंस होती है, एक डायलॉग होता है इंडिया और पाकिस्तान को लेकर। कौन करता है? ये कोई गवर्नमेंट नहीं कर रही है, ये सेल्फ अपॉइंटेड इंटेलेक्चुअल्स कर रहे हैं। बीस सालों से चल रहा है। एक कुछ वेरियस थिंक टैंक है जो फॉरेनर सोर्सेज से फंडिंग लेते हैं, रेगुलरली इसको करा रहे हैं किसी एक्सटर्नल लोकेशन पे। तो ये एक सिविल सोसाइटी ग्रुप है जो ऐसे डायलॉग करवा रहा है। तो ऐसे ही और डायलॉग भी करवाए जाते हैं, वो दूसरी स्टेटमेंट है उसको भी देख लेते हैं। शंग्रीला डायलॉग जो है इंडिया सिंगापुर के रिलेशन में कराया जाता है। रेजना डायलॉग जो है वो इंडिया का एक फ्लैगशिप कॉन्फ्रेंस है जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स के इशू को लेकर। ओटावा डायलॉग होता है इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन को लेकर। चलिए अब सॉल्व करते हैं unit seven political institution of India के क्वेश्चन को। इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रखा है वो दो लिस्ट है, इन दोनों को आपने मैच करना है। एक में असिमेट्रिक फेडरल प्रोविजन है, दूसरे में किसके साथ वो एसोसिएटेड है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। इसको भी हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। आर्टिकल 371 ने किसके साथ डील करता है? नागालैंड के साथ। आर्टिकल 371 एफ किसको स्पेशल प्रोविजन देता है? सिक्किम को। आर्टिकल 371 जी किसको देता है? मिजोरम को देता है। आर्टिकल 371 एच किसको स्पेशल प्रोविजन देता है? अरुणाचल प्रदेश को। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपने इन सबको लगाना है और उसके अकॉर्डिंगली आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। चलिए इसका भी हम राइट ऑर्डर देखते हैं। सबसे पहले कौन सा आता है सीक्वेंस में? मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आता है 1909 में। फिर मोंटेगो चैम्सफोर्ड रिपोर्ट आती है 1919 में। फिर साइमन कमीशन 1927 में आता है। क्रिप्स मिशन 1942 में आता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको असर्शन और रीजन की स्टेटमेंट दे रखी है और उसके हिसाब से आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, असर्शन सही है, रीजन गलत है। चलिए इसको जान लेते हैं। इंटरस्टेट काउंसिल जो है किस आर्टिकल के तहत इस्टेब्लिश होती है? आर्टिकल 263 के तहत। काम क्या होता है इसका? स्टेट, सेंटर और बिटवीन द स्टेट्स जो है उसके कोऑर्डिनेशन बनाकर रखना। प्रेसिडेंट इसे इस्टेब्लिश कर सकते हैं जब भी उनको लगे कि इसकी ज़रूरत है, और वो इसकी ड्यूटीज़ को भी डिफाइन कर सकते हैं। काउंसिल का जो फंक्शन होता है वो है एडवाइस देना, और उनकी एडवाइस जो होती है वो एडवाइजरी होती है, बाइंडिंग नहीं होती। वैसे भी आप इंडियन पॉलिटी में देखोगे मोस्टली जो एडवाइसेस होती है वो एडवाइजरी नेचर की होती है, बाइंडिंग नहीं होती। बहुत ही कम केसेस होते हैं जहाँ पर ये बाइंडिंग होती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको पूछ रखा है ड्राफ्टिंग कमेटी के इनमें से कौन कौन से मेंबर थे और आपने आंसर बताना है। पी वाई क्यू है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। ऐसा क्वेश्चन बार बार आता रहता है, चलिए इसको देख लेते हैं। ड्राफ्टिंग कमेटी कब इस्टेब्लिश होती है? अगस्त नाइन नाइनटीन फोर्टी सेवन में होती है। इसका बहुत बड़ा काम होता है, वो होता है कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करना, पूरे अच्छे से प्रिपेयर करना। उसमें ये सारे मेंबर आ जाते हैं जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इनको एक बार अच्छे से देख लीजिए, इससे बार बार क्वेश्चन जो है बनते रहते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपको इलेक्शन की रेफरेंस को लेकर कुछ स्टेटमेंट दी गई है और आपने बताना है इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, करेक्ट नहीं है, ये ध्यान रखना। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, बी और सी जो दे रखी है वो इनकरेक्ट है। चलिए इसको थोड़ा सा समझते हैं। सबसे पहले तो स्टेटमेंट सी इनकरेक्ट है क्योंकि इलेक्शन का सबसे पहले नोटिफिकेशन आता है, फिर उसके बाद नॉमिनेशन की जाती है, इसलिए जो स्टेटमेंट में दे रखा है वो गलत दे रखा है। फिर स्टेटमेंट बी जो है वो भी इनकरेक्ट है क्योंकि जितने भी इलेक्शन ऑफिसर अपॉइंट किए जाते हैं वो in consultation with the state government किए जाते हैं, ना कि स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा। ये चीज़ आपने ध्यान में रखती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर आपको कुछ केसेस दिए हैं, वो दिए हैं आर्टिकल 21 को लेकर कि आर्टिकल 21 को जब सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रिटेशन दी कुछ केसेस में, उसको एक्सपेंड किया, तो उसको एसोसिएट करना है कि कौन कौन सी जजमेंट्स आई। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। चलिए इसको भी एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले आता है M H Hoskote versus state of Maharashtra, जिसे right to free legal aid कहते हैं। फिर Hussainara Khatoon versus home secretary Bihar, जिसमें राइट टू स्पीडी ट्रायल की जजमेंट आती है। Olga Tellis versus Bombay municipal corporation जो 1985 में आता है, उसमें राइट टू लाइवलीहुड की आती है। K S Puttaswamy versus union of India 2017 में आती है, उसमें राइट टू प्राइवेसी दिया जाता है। तो right to life and liberty में राइट बढ़ते ही जाते हैं, बढ़ते ही जाते हैं, केसेस आफ्टर केसेस। वो कैसे बढ़ते हैं ये आप केसेस की एग्जांपल में देख ही रहे हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन भी केसेस को लेकर है। इसमें कौन से केसेस है? बेसिक स्ट्रक्चर को लेकर जो केसेस है उनको मैच करना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। चलिए इसको भी देखते हैं। Kesavananda Bharati versus state of Kerala 1973 में आता है, सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की बात करता है। Indira Sawhney versus union of India 1992 में आता है, रूल ऑफ लॉ की बात करता है। Minerva Mills versus union of India 1980 में आता है, harmony and balance between fundamental rights and DPSP की बात करता है। फिर इंदिरा नेहरू गांधी वर्सेस राजनारायण केस ये आता है 1975 में, equality of status and opportunity of an individual की बात करता है। ये सारी चीज़ें क्या है? ये सारी चीज़ें जो जजमेंट में बात करता है वो कहते हैं कि it's a part of a basic structure of constitution. ये चीज़ आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है अर्बन लोकल गवर्नमेंट के साथ कौन कौन सी मिनिस्ट्री डील करती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। तो कौन कौन सी मिनिस्ट्री डील करती है चलिए देखते हैं। Ministry of housing and urban affair करती है for states, ministry of defence भी करती है फॉर कैंटोनमेंट बोर्ड्स जो होते हैं शहरों में, फिर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर भी करती है कौन से यूनियन टेरिटरी के लिए, ये आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दो स्टेटमेंट दे रखी है और उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है।
इसका राइट आंसर है दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। इसको देखते हैं दोनों गलत क्यों है एक्सप्लेनेशन में। सबसे पहली जो स्टेटमेंट है वो गलत इसलिए है क्योंकि सीएजी जो अपनी रिपोर्ट है उसको कौन एग्जामिन करता है? पब्लिक अकाउंट कमेटी करती है, एस्टिमेट कमेटी नहीं करती। फिर दूसरी स्टेटमेंट क्यों से गलत है? क्योंकि सीएजी अपनी रिपोर्ट किसको सबमिट करता है? डायरेक्टली प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को सबमिट करता है, कैबिनेट सेक्रेटरी को नहीं करता है, इसलिए वो स्टेटमेंट गलत थी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपने इनमें से इनकरेक्ट पेयर्स बताने हैं जो हाई कोर्ट के आर्टिकल्स के दे रखे हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, ए और बी दोनों गलत दे रखे हैं। इसको अच्छे से समझ लेते हैं। आर्टिकल 216 डील करता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ हाई कोर्ट, इसको गलत दे रखा है। आर्टिकल 226 किसके साथ डील करता है? Power of high court to issue certain writs को लेकर पावर जो हाई कोर्ट्स की है उसके साथ। आर्टिकल 228 किसके साथ डील करता है? Power of superintendents over all courts by high court, मतलब हाई कोर्ट की जो पावर है वो दूसरी कोर्ट से बढ़कर है, उसको डील करने के लिए आर्टिकल 228 है। फिर आर्टिकल 231 किसके साथ डील करता है? अगर दो या दो से ज़्यादा स्टेट में एक कॉमन हाई कोर्ट को इस्टेब्लिश करना है, इसके लिए कौन सा आर्टिकल डील करता है? आर्टिकल 231 डील करता है। चलिए अब सॉल्व करते हैं यूनिट 8 पॉलिटिकल प्रोसेस इन इंडिया के क्वेश्चन को। और इसमें सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछ रखा है वो ये है कि यूएन वुमेन डाटा है जो वुमेन रिप्रेजेंटेशन में, उसमें कौन-कौन सी कंट्री इंडिया से आगे है वुमेन रिप्रेजेंटेशन में। इसका राइट आंसर है ये सभी कंट्री इंडिया से वुमेन रिप्रेजेंटेशन में आगे हैं। तो इसका डाटा आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि वुमेन को रिजर्वेशन भी मिल गई है पार्लियामेंट में भी और स्टेट असेंबली में। तो आने वाले दिनों में ये डाटा जो है बदल जाएगा, जिसमें इंडिया का जो रैंक भी है वुमेन रिप्रेजेंटेशन में वो भी इम्प्रूव हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाइए chief election commissioner of India को और इसके अकॉर्डिंगली आप आंसर चूज कीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन में समझते हैं कौन सा ऑर्डर पहले आता है। सबसे पहले आते हैं सुकुमार सेन, फिर आते हैं एस पी सेन वर्मा, फिर आते हैं टी एन शेषन, फिर आते हैं एन गोपाल स्वामी, फिर आते हैं राजीव कुमार जो आज present chief election commissioner of India है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको दो लिस्ट दे रखी है, एक लिस्ट में फार्मर ऑर्गेनाइजेशन दे रखी है और दूसरी लिस्ट में पूछ रखा है किस स्टेट से बिलोंग करती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2। चलिए इसको भी एक एक करके देखते हैं। फार्मर ऑर्गेनाइजेशन जो है शेतकारी संगठन कहाँ बिलोंग करती है? महाराष्ट्र में। किसान मजदूर व्यापारी संघ कहाँ पर है? राजस्थान में। किसान मजदूर संगठन कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल में। समाता संगठन कहाँ पर है? उड़ीसा में है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछ रखा है इनमें से किस स्कॉलर ने सिविल सोसाइटी के लिए ये कमेंट किया था। उसमें उन्होंने कहा है कि लगता नहीं है कि सिविल सोसाइटी जो है अपने पैरों पर या अपने आप खड़ी हो सकती है। तो किसने कहा है? सुदीप्ता कविराज ने कहा है। ऐसा वो क्यों कहते हैं, इसको थोड़ा सा हम समझ लें। सुदीप्ता कविराज कहते हैं जो सिविल सोसाइटी का कंसेप्ट है ना, बड़ा पैराडॉक्सिकल है।
पैराडॉक्सिकल क्यों है? वो कहते हैं देखिए, एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में जो सिविल सोसाइटी एग्जिस्ट करती है कुछ एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से एग्जिस्ट कर रही है। पहले कहते हैं ये देखिए इसकी डेफिनेशन ही नहीं क्लियर है सिविल सोसाइटी की, तो उसकी वजह से पता ही नहीं चलता क्या सिविल सोसाइटी है क्या नहीं है। दूसरी चीज़ है ये डाइकॉटमीज पे डिपेंडेंस है, मतलब सिविल सोसाइटी को एक्सप्लेन करने के लिए हमें क्या क्या एक्सप्लेन करना पड़ता है, स्टेट ऑफ नेचर को एक्सप्लेन करना पड़ता है, स्टेट बताना पड़ता है, ठीक है, कम्युनिटी को बताना पड़ता है। तो इसके कॉन्ट्रास्ट में सिविल सोसाइटी को समझा जाता है। सिविल सोसाइटी की इंडिपेंडेंटली कॉन्सेप्ट या डेफिनेशन अभी क्लियर नहीं है। दूसरा है सिविल सोसाइटी एक्सटर्नल सपोर्ट पर काम करती है, ये गवर्नमेंट की फंडिंग पे, इंटरनेशनल डोनर पर काम करती है, प्राइवेट इसको डोनेशन मिलती है उस पर काम करती है। तो इसलिए कहते हैं कि लगता नहीं है कि सिविल सोसाइटी जो है कैपेबल है फ्रीली अपने आप स्टैंड होने के लिए। ये एक सुदीप्ता कविराज के व्यू पॉइंट थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपने बताना है इनमें से कौन सी पार्टी जो है वर्किंग क्लास और लेबरर के लिए काम करती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, बीएसपी और सीपीआई करती है। इसको थोड़ा सा समझ लें। बीएसपी किस पे फोकस करती है? लोअर कास्ट के लोगों को, जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी है, माइनॉरिटीज़ पे फोकस करती है। क्या फोकस करती है? वो इनको सोशल जस्टिस दिलाने की बात करती है, एम्पावरमेंट की बात करती है और कभी-कभी ये लेबर राइट इनिशिएटिव की बात करती है। तो इसलिए इनकी पॉलिसीज़ जो होती हैं, इनके जो इनिशिएटिव होते हैं वो इन्हीं क्लास को लेकर होती है जिसमें वर्कर्स और लेबरर इन्वॉल्व होते हैं। दूसरी साइड सीपीआई किस पे काम करता है? वो वर्किंग क्लास और लेबर पर काम करता है, मतलब कास्ट पर ज़्यादा वो फोकस नहीं करते, लेकिन वर्किंग क्लास और लेबर पर फोकस करते हैं। और क्या काम करते हैं? उनके लिए काम करते हैं, जो लेबर मूवमेंट होती है उसको सपोर्ट करते हैं, बेटर वेजेस की बात करते हैं, उनकी वर्किंग कंडीशन को इंप्रूव करने की बात करते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे ये कह रखा है कि रजनी कोठारी के कांग्रेस सिस्टम को लेकर कुछ क्रिटिसिज्म होता है, आपने बताना है वो क्रिटिसिज्म कौन-कौन सा इन स्टेटमेंट से ट्रू है या वैलिड है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, ए और सी जो है वो वैलिड है। तो थोड़ा सा समझे, रजनी कोठारी ने कांग्रेस सिस्टम का कंसेप्ट दिया है और उसको भी क्रिटिसाइज किया जाता है। पहला क्रिटिसिज्म ये मिलता है कि कंसेंसुअल करेक्टर होता है, एक कांग्रेस सिस्टम जब आ जाता है पार्टी को कंसेंसस मिल जाता है। कहते हैं ये ओवर वैल्यूएशन है, ये ठीक तरह से रजनी कोठारी ने वैल्यू नहीं किया है। फिर रजनी कोठारी ने जो एलीट ऑटोनॉमी की बात की है उसका भी एस्टिमेशन सही नहीं है, वो भी ओवर एस्टिमेशन है। फिर रजनी कोठारी ने जो चेंज की बात की है कि ग्रेजुअल चेंज आता है, वो भी एस्टिमेशन ठीक नहीं है, क्योंकि रैपिड ट्रांसफॉर्मेशन और डायनामिक जो है इकोनॉमिक और सोशल चेंज हो सकता है। फिर हमें रजनी कोठारी में मिलती है ओपोजिशन पार्टी की एक लिमिटेड एक्सप्लेनेशन। कहते हैं हमें रजनी कोठारी एक्सप्लेन नहीं करते हैं कि अपोजिशन कैसे इंडिया में पनपनी है, डेवलप हो रही है। 1975 में इमरजेंसी के टाइम में इतनी ज़्यादा अपोजिशन देखने को मिलती है, उसके बारे में रजनी कोठारी की ये कांग्रेस सिस्टम की जो थ्योरी है, कंसेप्ट है, नहीं एक्सप्लेन करती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपको दो स्टेटमेंट दे रखी है और उसके हिसाब से आपने आंसर बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सी नहीं है। इसका राइट आंसर है दोनों ही करेक्ट है। चलिए इन दोनों को स्टेटमेंट को हम एक्सप्लेनेशन में समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले है वीवीपैट, जिसे कहते हैं voter verifiable paper audit trail.
ये एक क्रूशियल कंपोनेंट है इंडिया के मॉडर्न इलेक्टोरल सिस्टम के लिए। इसमें क्या होता है, वोटर जब वोट देता है तो उसमें से एक जब बटन दबाता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम का, तो उसके साथ ये पड़ा होता है वीवीपैट जिसे कहते हैं, उसमें से एक पर्ची निकल कर आती है कि आपने किसको वोट डाली और फिर वो पर्ची वापस चली जाती है, तो ये वीवीपैट कहलाता है। वीवीपैट की वजह से क्या हुआ, ट्रांसपेरेंसी बढ़ी है, इंटीग्रिटी बढ़ी है, वोटर को विश्वास हुआ कि ईवीएम मशीन को हैक नहीं किया गया, इसके साथ कोई हेराफेरी नहीं की गई। तो ये इस संदर्भ में स्टेटमेंट पूछी गई है और दोनों ही करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि जो पॉलिटिकल सोसाइटी का आइडिया है उनमें से जो स्टेटमेंट दे रखी है कौन कौन सी ट्रू है। इसका राइट आंसर है सिर्फ डी स्टेटमेंट जो दे रखी है वही ट्रू है। पॉलिटिकल सोसाइटी का आइडिया किसका आइडिया है, आपको याद है पार्था चटर्जी का आइडिया है। तो पार्था चटर्जी कहते हैं चाहे हम मान रहे हैं कि इंडिया का पॉलिटिकल सिस्टम जो है ना वो वेस्टर्न कैपिटलिस्ट डेमोक्रेसी जैसा बनता जा रहा है, लेकिन कहते हैं एक डिफरेंस है। वो डिफरेंस को हम दो तरीकों से समझ सकते हैं। सबसे पहले समझिए कि इंडिया में सिविल सोसाइटी और पॉलिटिकल सोसाइटी दोनों एग्जिस्ट करती है। सिविल सोसाइटी में कौन होते हैं, अर्बन मिडिल क्लास के लोग होते हैं। ज़्यादा कैपिटलिस्ट सोसाइटी में जैसे सिविल सोसाइटी पाई जाती है वैसे ही यह सिविल सोसाइटी होती है, इनका भी बिहेवियर वैसे होता है। लेकिन एक और सोसाइटी पाई जाती है, वो है पॉलिटिकल सोसाइटी। ये रूरल एरिया से बिलोंग करती है, अर्बन पुअर से बिलोंग करती है। ये भी इंडिया के नागरिक है, सिटीजन है, वोटिंग राइट्स भी है, लेकिन इनका गवर्नमेंट के साथ रिलेशन सेम सा नहीं होता। क्यों नहीं सेम सा होता, ये चीज़ समझाते हैं। कहते हैं पॉलिटिकल सोसाइटी में पता कौन आते हैं, ठेले वाले आ गए, ऑटो वाले आ गए। तो ये रूल्स एंड रेगुलेशन को वैसे फॉलो नहीं करेंगे जैसे सिविल सोसाइटी वालों को करना पड़ेगा। इनके अकाउंट हो गए, रजिस्ट्रेशन होगी, जीएसटी होगी, ये सारी चीज़ें इन्होंने कर रखी होगी, लेकिन इनके पास क्या होता है, पेपर वर्क ये फॉलो ही नहीं करते, ये जुगाड़ से काम चलाते हैं। तो पुलिस वालों के साथ भी सांझ बना लेते हैं, थोड़े से पैसे दे देते हैं, कहीं पर ठेला लगा लेते हैं, या कहीं ऑटो अगर नो पार्किंग में भी मना है तो वहाँ पर भी खिलाने का जुगाड़ कर लेते। तो इस तरह से भी एक सोसाइटी वर्क करती है, उसे को पॉलिटिकल सोसाइटी कहते हैं, और इसी हिसाब से ये स्टेटमेंट दे रखी थी। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 1950 में जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट आता है वो बेसिकली करता क्या क्या है, उसकी लिस्ट दे रखी है, आपने बताना। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, सी ई एफ करता है, बाकी नहीं करता है। इसको हम समझ लेते हैं। 1950 का एक्ट क्या करता है, सीट एलोकेशन करता है लोकसभा की और लेजिस्लेटिव असेंबली की डायरेक्ट इलेक्शन के लिए। जो वोटर क्वालिफाई करते हैं इलेक्शन के लिए उनकी एक लिस्ट तैयार करता है। ये डिलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसी जो होती है लोकसभा और असेंबली इलेक्शन की, तो उसके लिए भी प्रोविज़न है। इंडियन प्रेसिडेंट जो है कॉन्स्टिट्यूएंसी को अल्टर कर सकते हैं विद ड्यू कंसल्टेशन विद किसके साथ, इलेक्शन कमीशन, उसकी भी प्रोविज़न है। इलेक्टोरल रोल की भी प्रिपरेशन करता है, ये सारी प्रोविज़न इसमें डील करती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछ रखा है, आपने बताना है कि इंडियन पॉलिटिक्स के ये जो स्कॉलर दे रखे हैं वो किसी ना किसी अप्रोच को बिलोंग करते हैं, और आपने बताना है इनमें से कौन से पेयर जो हैं वो इनकरेक्ट है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, ये जो पेयर है बी और डी ये इनकरेक्ट दे रखे हैं, तो राइट फिर पेयर क्या है? सबसे पहले तो ये समझ लीजिए, ये लंबी लिस्ट है, इसको एक बार रीड कर लेना, आराम से पढ़ लेना, वीडियो को पॉज करके सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी, कौन सी अप्रोच से कौन सा थिंकर बिलोंग करता है। चलिए अब सॉल्व करते हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के क्वेश्चन को, यानी यूनिट 9 के क्वेश्चन को। इसमें सबसे पहला आपसे कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है कि कुछ डोमिनेंट थीम बताए गए हैं इन्होंने जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की फर्स्ट एवोल्यूशन की स्टेज में इमर्ज होते हैं, तो वो कौन से डोमिनेंट थीम फर्स्ट स्टेज में आते हैं? इसका राइट आंसर है option number third, B D E आते हैं। इसको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की शुरुआत कब होती है? जब स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन 1887 में वुड्रो विल्सन एक ऐसे लिखते हैं, इन्हें आज फादर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के नाम से भी जाना जाता है। तो इसी ऐसे के साथ शुरुआत हो जाती है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की फर्स्ट स्टेज की। चलिए जो विल्सन की एक्स्ट्रा इन्फो है वो आप पढ़ लेना, मैं आपको ये एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जो जो स्टेटमेंट करेक्ट है वो क्यों थी। सबसे पहले तो पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन को इस फेज में सेपरेट नज़रों से देखा जाता है, दोनों को अलग कर दिया जाता है, विल्सन ही करते हैं सबसे पहले। फिर दूसरी चीज़ आती है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वैल्यू फ्री साइंस बन सकती है, इस स्टेज में जाकर ये चीज़ समझ आने लगती है। फिर इकॉनमी और एफिशिएंसी पर फोकस किया जाता है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में ये सारी चीज़ों पर भी फोकस करने की ज़रूरत है, इसी स्टेज में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं। इसमें आपसे ये पूछा गया है इनमें से कौन से पब्लिक एंड प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन की सिमिलैरिटी नहीं है, वो आपने बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी पहली जो तीन दे रखी है वो सिमिलैरिटी नहीं है, लेकिन फोर्थ जो है mutual exchange and rotation of personnel, ये सिमिलैरिटी पाई जाती है पब्लिक एंड प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन में। तो पब्लिक एंड प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन में कौन कौन सी सिमिलैरिटीज पाई जाती है उसकी लिस्ट जो है मैंने आपको प्रोवाइड करवा दी है, वो आप आराम से वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको दो लिस्ट दी गई है और उनको मैच करना है कंसेप्ट को थिंकर्स के साथ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2। इसको भी चलिए हम देखते हैं कैसे ये राइट है। सबसे पहले आता है जनरल सिस्टम थ्योरी, किसने दी? लुडविग वैन बेटेनफी ने दी। फिर आती है cooperative social system, Chester Barnard ने दी। Decision making model Herbert Simon का है। न्यूअर ट्रेडिशन मॉडल जो है जेम्स डी थॉम्सन का है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको दो स्टेटमेंट दे रखी है और उसके बेसिस पे आपने आंसर बताना है कि क्या राइट आंसर है। इसका राइट आंसर है option number 2। Statement 1 and statement 2 दोनों ही गलत है। चलिए देखते हैं क्यों गलत है। सबसे पहले तो समझिए चार्ल्स ई लिंडब्लोम ने दिया है incremental model of decision making, कौन सी बुक में? साइंस ऑफ मडलिंग दो। और इज़ियोनी ने मिक्स स्कैनिंग मॉडल दिया है, किसमें दिया है? मिक्स स्कैनिंग आर्टिकल जो उन्होंने लिखा था 1967 में पब्लिश होता है, उसमें दिया है। और क्वेश्चन में क्या कर रखा था, इन दोनों के नाम के आगे इनके मॉडल जो है उल्टे कर दिए गए थे आपको कंफ्यूज करने के लिए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन है असर्शन और रीजन का, आपको दो स्टेटमेंट दे रखी है, उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2।
यानी असर्शन और रीज़न दोनों ही करेक्ट है, लेकिन आर जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ए की। तो चलिए इसको भी हम थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन में समझते हैं। इकोलॉजिकल अप्रोच को सबसे पहले कौन इनिशिएट करता है? जे एम गॉस करते हैं 1947 में। फिर फ्रेडरिक्स क्या करते हैं? फिर फ्रेडरिक इसके चीफ एक्सपोनेंट बन जाते हैं, यानी इकोलॉजिकल अप्रोच को इस तरह से सिस्टमेटिकली पढ़ते हैं, इनको चीफ एक्सपोनेंट होने की एक वाइडली रिकॉग्निशन मिल जाती है। ये इकोलॉजी ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का कंसेप्ट डेवलप करते हैं, नाइनटीन सिक्सटीज़ में करते हैं, तब से इनका नाम पॉपुलर हो रखा है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर आपने क्या करना है, करेक्ट पेयर को फाइंड आउट करना है और उसके अकॉर्डिंगली आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी ए और सी करेक्ट है लेकिन बाकी के करेक्ट नहीं है। ये क्वेश्चन क्या है सबसे पहले तो समझ लो, फंक्शनल फोरमैनशिप का जो कंसेप्ट है एट तरह के होते हैं, वहाँ से बनाया गया है। तो करेक्ट पेयर की बात करते हैं। रूट क्लर्क क्या होते हैं, जो वर्क फ्लो को देखते हैं कि कामकाज फैक्ट्री में या इंडस्ट्री में ठीक चल रहा है। इंस्पेक्शन फोरमैन क्या होते हैं, जो प्रोडक्ट को एनालाइज करते हैं, क्वालिटी को देखते हैं, स्टैंडर्ड्स को देखते हैं। इनकरेक्ट पेयर में क्या क्या चीज़ें थी। इंस्ट्रक्शन कार्ड मैन जो वहाँ पर लिख रखा है वो गलत लिख रखा है, क्योंकि उसके साथ क्या दे रखा है, एक ऐसा इंसान जो क्या करता है, वर्कर और सुपरवाइजर की डिस्प्यूट्स को रिव्यू करता है। तो ये इंस्ट्रक्शन कार्ड मैन नहीं लिखा होना चाहिए था, यहाँ पर लिखा होना चाहिए था डिसिप्लिनरियन, वो होता है। फिर गैंग बॉस लिख रखा है कि उसकी रिस्पॉन्सिबल क्या होती है, क्लीन करना, एडजस्टमेंट करना, मशीनों की सफाई करना या जनरल केयर करना। तो वो गैंग बॉस नहीं करता, वो कौन करता है, रिपेयर बॉस करता है, इसलिए ये इनकरेक्ट पेयर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है, हेनरी फेयोल ने इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग की कुछ एक्टिविटीज़ दे रखी है और आपने बताना है इनमें से कौन कौन सी एक्टिविटी ठीक है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, सिर्फ एक गलत है, कौन सी इकोनॉमिकल एक्टिविटी की वो बात नहीं करते हैं। तो वो कौन कौन सी एक्टिविटीज़ की बात करते हैं ये समझते हैं। वो छः एक्टिविटी कहते हैं जरूरी होनी चाहिए किसी भी इंडस्ट्री फैक्ट्री को चलाने के लिए। Technical activity, commercial activity, financial activity, economical नहीं financial activity, security activity, accounting activities, managerial और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज़, ये सारी जो है इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है। छह तरह की होती है, याद रखना, इससे बहुत बार क्वेश्चन बनता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पब्लिक चॉइस थ्योरी के आपने थिंकर बताने हैं इनमें से कौन कौन से हैं और उसके अकॉर्डिंगली आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, यानी ये सभी जो थिंकर दे रखे हैं ये बिलोंग करते हैं पब्लिक चॉइस थ्योरी से। तो इसको भी हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। पब्लिक चॉइस थ्योरी या पब्लिक चॉइस स्कूल कब शुरू होता है? नाइनटीन सिक्सटीज़ में और सेवेंटीज़ में आता है और तब से ये फेमस होने लगता है लोगों में। इसका ओरिजिन कहाँ से होता है, कौन से थिंकर होते हैं, इनके नाम आप ध्यान रखना, James Buchanan, Vincent Ostrom, Gordon Tullock, Anthony Townsend, William Niskanen, ये सारे नाम आप याद रखना पब्लिक चॉइस से एसोसिएट करते। अब पब्लिक चॉइस थ्योरी में क्या क्या था या पब्लिक चॉइस स्कूल में क्या थे, इकोनॉमिस्ट भी थे, पॉलिटिकल साइंटिस्ट भी थे। ये किस चीज़ पे काम करते थे? ये इस चीज़ पे काम करते थे कि जो गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं उसको कैसे अच्छे से यूटिलाइज किया जाए, कैसे एलोकेशन की जाए सोसाइटी में, तो उसके बेसिस पे ये थ्योरीज डेवलप करते थे। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन में आपको असर्शन और रीजन की स्टेटमेंट दे रखी है और उसके अकॉर्डिंगली आपने आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, असर्शन ठीक है लेकिन रीज़न फॉल्स दे रखा है, क्या है इसको भी समझ लेते हैं। सबसे पहले तो समझो मिनोब्रुक कॉन्फ्रेंस कौन कर लेकर आता है, डी वाइट वाल्डो लेकर आते हैं, 1968 में लेकर आते हैं, जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की फील्ड में एक लैंडमार्क इवेंट बन जाता है। क्यों लैंडमार्क इवेंट बन जाता है? बहुत सारे स्कॉलर, बहुत सारे इंटेलेक्चुअल इकट्ठे होकर उस कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करते हैं। अल्टीमेटली डिस्कशन से क्या निकल कर आता है, निकल कर आता है न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की। अब पुराने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से हमें मूव करने की जरूरत है, न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जन्म लेता है। इसमें क्या चीज़ बात की जाती है? इस कॉन्फ्रेंस में बात की जाती है रेलेवेंस की, वैल्यूज़ की, सोशल इक्विटी की, चेंज की, क्लाइंट फोकस, ऐसी चीज़ों पर फोकस किया जाता है। याद रखो, फिर से रिवाइज करो, relevance, values, social equity, change and client focus. इन्हीं में से क्वेश्चन को बार बार उल्टा सीधा करके क्वेश्चन डाला जाता है। मिनोब्रुक कॉन्फ्रेंस बहुत फेमस है, इसलिए इसको अभी से याद कर लो। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपको क्या कह रखा है, क्रिस्टोफर हुड का मैनेजरियल जो प्रोग्राम है, जिसे न्यू पब्लिक मैनेजमेंट भी कहते हैं, कुछ स्टेटमेंट दी है, इनमें से आपने बताना है कौन सी गलत दे रखी है। इसका इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। तो चलिए इसको भी समझ लेते हैं कि क्रिस्टोफर हुड ने जो न्यू पब्लिक मैनेजमेंट का कंसेप्ट दिया, जिसे मैनेजरियल प्रोग्राम भी कहते हैं, उसमें सेवन पॉइंट्स आते हैं। एक आता है कि आप पब्लिक सेक्टर को एक प्रोफेशनल मैनेजमेंट की तरह बनाओ। फिर आता है कि आप जो स्टैंडर्ड्स होते हैं या परफॉर्मेंस है उसको भी मेजरमेंट की जाएगी। फिर आता है पब्लिक सेक्टर में कुछ यूनिट्स की डिसएग्रीगेशन करने की ज़रूरत है। फिर आता है पब्लिक सेक्टर में ग्रेटर कंपटीशन लेकर आने की ज़रूरत है। फिर आता है पब्लिक सेक्टर में क्या करना चाहिए, डिसिप्लिन लेकर आने की ज़रूरत है। फिर आता है पब्लिक सेक्टर में क्या करना चाहिए, प्राइवेट सेक्टर की जो मैनेजमेंट का स्टाइल होता है वो फॉलो करना चाहिए। फिर और क्या करना चाहिए, आउटपुट पे कंट्रोल करना चाहिए। ये सात पॉइंट उन्होंने न्यू पब्लिक मैनेजमेंट के बताए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। चलिए अब सॉल्व करते हैं governance and public policy in India के क्वेश्चंस को, यानी यूनिट टेन के क्वेश्चन को। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो ये कहता है कि यूएनडीपी ने गुड गवर्नेंस के कुछ फीचर दे रखे हैं, वो कौन से फीचर इनमें से हैं वो आपने बताने हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, सी और डी इसके फीचर है, बाकी के नहीं है। तो इसको भी एक बार हम एक्सप्लेनेशन में देख लेते हैं। यूएनडीपी ने क्या कहा है, गुड गवर्नेंस के आठ कोर प्रिंसिपल या आठ कोर फीचर होते हैं। Participation, rule of law, transparency, responsiveness, consensus orientation, equity, inclusiveness, effectiveness and efficiency, accountability. ये आठ आपने याद रखने हैं, इससे बहुत बार क्वेश्चन बनता है। हिंदी मीडियम स्टूडेंट भी इस स्लाइड से जो है पॉज करके आराम से पढ़ सकते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन जो इंडिया का है वो कौन से बैरियर को आइडेंटिफाई करता है, जो सिटीजन सेंट्रिक एडमिनिस्ट्रेशन है उसको लेकर कुछ बैरियर हो सकते हैं, वो कौन कौन सी बात करता है। इसका राइट आंसर है option number two, A B D की वो बात करता है, लेकिन सी यानी absence of well educated political leadership, इसकी वो बात नहीं करता है। तो थोड़ा सा इसको भी एक्सप्लेनेशन में समझ लेते हैं। तो सेकंड ए आर सी जो है वो कुछ बैरियर की बात करता है, उनमें से कुछ बैरियर ऐसे हैं। सबसे पहले आता है attitudinal problem of civil servant, lack of accountability, red tapism. फिर आता है low level of awareness on the rights and duties of citizen.
फिर आता है effective implementation of law and rules. लेकिन वेल एजुकेटेड पॉलिटिकल लीडरशिप की वो बात नहीं करता, हालांकि ये कंसर्न है, लेकिन एआरसी जो है इसको डायरेक्टली एड्रेस नहीं करता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में दो लिस्ट दी है, उसको लिस्ट टू से मैच करना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। चलिए देखते हैं ये कैसे कैसे मैच करती है। ई गवर्नेंस किसके साथ एसोसिएटेड है? नेशनल ई गवर्नेंस प्लान के साथ। पंचायती राज किसके साथ एसोसिएटेड है? सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट। और रिड्रेसल ऑफ ग्रीवेंस किसके साथ? अम्बुड्समैन के साथ। राइट टू एजुकेशन किसके साथ? 2009 ईयर के साथ जब वो आता है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। दो स्टेटमेंट दे रखी है और आपने बताना है इसके अकॉर्डिंगली कौन सा आंसर बनता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी असर्शन ठीक है लेकिन रीज़न जो है वो फॉल्स दे रखा है। फॉल्स क्यों दे रखा है, चलिए ये सारी चीज़ें भी हम एक्सप्लेनेशन में समझते हैं। सबसे पहले असर्शन ट्रू है, सिविल सोसाइटी होती ही एक नॉन स्टेट इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन है जो इंडिपेंडेंटली ऑपरेट करती है, ना गवर्नमेंट के साथ कुछ होता है ना फैमिली के साथ, दोनों से इंडिपेंडेंटली ऑपरेट करती है, इसलिए असर्शन ट्रू बन जाता है। रीज़न कैसे फॉल्स बनता है? सिविल सोसाइटी जो है सिर्फ प्राइवेट स्फेयर के लिए थोड़ी ना काम करती है, वो पब्लिक स्फेयर के लिए भी करती है। Social welfare, education, environment protection जैसी चीज़ों पर जब वो काम करती है तो वो पब्लिक कंसर्न या पब्लिक इश्यूज़ को भी लेकर आती है और गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेने के लिए फोर्स करती है, इसलिए असर्शन सही है और रीज़न जो है वो गलत दे रखा है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे ये कह रखा है कि चेक्स एंड बैलेंस अगर ठीक तरह से फॉलो ना किए जाएं तो उसके पोटेंशियल कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं। इसका राइट आंसर है option number two, concentration of power बढ़ सकती है, पोटेंशियल अब्यूज़ बढ़ सकता है। चलिए इसकी बाकी की ऑप्शंस को भी एक्सप्लोर कर रहे हैं। तो चेक्स एंड बैलेंस तो आप समझते हो ना, एक ऐसा सिस्टम है जो अब्यूज़ ऑफ पावर को रोकता है। चेक्स एंड बैलेंस क्यों लगाया जाता है? कहीं पार्लियामेंट ज़्यादा पावरफुल ना हो जाए, या चेक्स एंड बैलेंस ये लगाया जाता है कहीं जो सरकार है, कैबिनेट मिनिस्टर है, वो ज़्यादा पावरफुल ना हो जाए, सब एक दूसरे पर चेक एंड बैलेंस का किसी तरह से काम करेंगे। लेकिन जो तीन ऑप्शन और दे रखी थी वो सारी गलत बन जाती है, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा था चेक एंड बैलेंस बिगड़ने की वजह से क्या होगा, तो बिगड़ने की वजह से क्या अकाउंटेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी? नहीं, वो तो कम हो जाएगी। तो इस तरह से ये ऑप्शन उल्टी कर रखी थी। और इसी तरह ऑप्शन सी लेस ट्रांसपेरेंसी और option D reduction in legislative responsibility. तो चेक एंड बैलेंस जब सही चलता है तो ये सारी चीज़ें साथ चलती है, इसलिए ये सारी इनकरेक्ट ऑप्शन थी, क्योंकि हमने इनएडुकेट देखना, ये नहीं देखना था कि क्या हो रहा है चेक एंड बैलेंस ठीक चलने से। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दो लिस्ट दी है, इनको मैच करना है। लेजिस्लेटिव कंट्रोल के इंस्ट्रूमेंट दिए हैं एक साइड, एक साइड उनकी डिस्क्रिप्शन दी है, किसके साथ मैच करती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। चलिए इसको भी देखते हैं एक्सप्लेनेशन में। पब्लिक अकाउंट कमेटी क्या करती है? गवर्नमेंट के खर्चे को स्क्रूटिनाइज करती है। नो कॉन्फिडेंस मोशन क्या करता है? जब सरकार पर कॉन्फिडेंस नहीं रहता तो इसको इंट्रोड्यूस किया जाता है, पोटेंशियली सरकार गिर सकती है इससे। बजट अप्रूवल क्या करता है? गवर्नमेंट के जो फाइनेंशियल प्रपोजल है उसको अच्छी तरह से एग्जामिन करता है। एडजॉर्नमेंट मोशन क्या करता है?
जब कोई भी मैटर अर्जेंसी में आ जाता है उस पर अटेंशन या ध्यान दिलवाने के लिए ये मोशन लेकर आया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा है, इंडिया में बजट अप्रूवल का जो प्रोसीजर होता है उसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाइए। इस सारी स्टेटमेंट को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। इसका भी एक राइट ऑर्डर हम देख लेते हैं। सबसे पहले क्या किया जाता है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसे बजट कहते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर पार्लियामेंट में पेश करते हैं, पूरी प्रेजेंटेशन देते हैं उस पर। फिर उसके बाद क्या होता है, डिबेट एंड डिस्कशन होती है, चर्चा होती है कि क्या क्या सरकार बजट में लेकर आ रही है। फिर क्या कहते हैं, डिपार्टमेंटल कमेटी उस बजट को स्क्रूटनाइज करती है। फिर वो बजट रखा जाता है अप्रूवल के लिए, उस पर वोटिंग होती है, डिमांड फॉर ग्रांट्स होती है, अप्रोप्रिएशन बिल के लिए वोटिंग होती है, सारी चीज़ें फिर लास्ट में की जाती है। इसका करेक्ट ऑर्डर फिर इसी हिसाब से बनता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि इंडिया में ऑम्बड्समैन जो है वो कौन-कौन से टाइप के पाए जाते हैं इनमें से। इसका राइट आंसर है option number one, A B C पाए जाते हैं, हेल्थ ऑम्बड्समैन नहीं पाया जाता है। इसको एक बार समझ लो। ऑम्बड्समैन का मतलब होता है लोकपाल। क्या करता है ये, कोई भी करप्शन एक्टिविटी या एक अकाउंटेबिलिटी बनाने के लिए ये बनाया गया होता है। ऑम्बड्समैन का जो कंसेप्ट है स्वीडन से सबसे पहले आया है, अब इंडिया में भी धीरे धीरे इसको जो है फोकस किया जा रहा है। इसको हिंदी में लोकपाल कहा जाता है। Insurance ombudsman, income tax ombudsman और बैंकिंग ऑम्बड्समैन हम देखते हैं इंडिया में पाए जाते हैं। अब तो आरबीआई ने 2021 में एक स्कीम लॉन्च कर दी थी, उसको कहते हैं वन नेशन वन ऑम्बड्समैन, ताकि अलग अलग ऑम्बड्समैन ना हो, ताकि अलग अलग ऑम्बड्समैन ना हो, एक नेशन के लिए एक ही ऑम्बड्समैन हो, ये स्कीम लेकर आए थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे राइट टू इन्फॉर्मेशन को लेकर कुछ स्टेटमेंट दी है और आपने बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड कि आरटीआई जो है जम्मू कश्मीर पे लागू नहीं होता है। बिल्कुल गलत है। आरटीआई जो है जम्मू कश्मीर पर भी लागू होता है, पूरे इंडिया पे लागू होता है, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर पे भी लागू होता है। आरटीआई कब आता है? 2005 में आता है और उसकी जो डिटेल है क्या है इसके बारे में ये सारी आप स्क्रीन से पढ़ सकते हो। ये मैं आपको नहीं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ क्योंकि ये एक्स्ट्रा डिटेल है, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी, वहाँ से भी पढ़ सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है? अगले क्वेश्चन में दे रखा है कुछ आर्टिकल और आपने क्या करना है, देखना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट मैच कर रहे हैं पेयर। इसका राइट आंसर है, वीडियो को पॉज करके सोच सकते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, ए और बी राइट मैच कर रहे हैं। इसको भी एक बार देख लेते हैं कि ये क्या है। सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट आती है, कौन सा वो कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट ऐड करती है? पार्ट नाइन ए ऐड किया जाता है। अब ये किसके साथ रिलेटेड है? म्यूनिसिपैलिटीज़ के साथ रिलेटेड है। कहाँ से लेकर कहाँ तक आर्टिकल आते हैं? आर्टिकल 243 पी से लेकर 243 जेड जी तक आर्टिकल चलते हैं। ये सारी जो लिस्ट है वो ये रही। ये लिस्ट हमने क्यों निकाली या ऐसा क्वेश्चन क्यों डाला? क्योंकि एनटीए ऐसे ब्रूट फैक्ट वाले क्वेश्चन जो है पूछता रहता है। अब आपके मन में सवाल होगा, सर इसको याद कैसे करना है? सारे याद नहीं करना होता है, सिर्फ एक बार गो थ्रू होना होता है। देख लो एक बार, याद रही तो रही, नहीं तो अपनी मेमोरी पर इतना ज़्यादा बोझ ना दो, बहुत सारी चीज़ें और याद करनी है। और हिंदी वाले स्टूडेंट भी इस स्लाइड को पॉज करके आराम से देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये क्वेश्चन जो है पसंद आए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपके एग्जाम के लिए आपको ऑल द बेस्ट. अच्छे से करके आना और JRF लेकर आना। मिलते हैं बढ़िया रिजल्ट के साथ। Thank you.